So hello everyone and good evening सभी को। उम्मीद करता हूँ मेरी वॉइस प्रॉपर आ रही होगी सभी तक, एक बार कंफर्म कर देंगे। फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो कि रहने वाला है आपके आरआरबी और एएलपी, मतलब आरआरबी एएलपी और टेक्नीशियन एग्जाम में जो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, खासकर जो 2018 में जो आपका एग्जाम हुआ था उसमें जो क्वेश्चंस पूछे गए उसके यहाँ पे मैंने 50 एमसीक्यूज़ लिए हैं। 50 क्वेश्चंस के थ्रू हम साइंस को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। ये हमारा पहला साइंस का लेक्चर है एएलपी एंड टेक्नीशियन पे, ठीक है। तो बाकी इस वीडियो पे रिस्पांस आपका डिटरमाइन करेगा कि आगे ये लेक्चर्स, मतलब क्योंकि मैंने सोचा है क्योंकि आप में से काफ़ी लोगों को क्वेरी आ रहा था कि आगे भाई ये लेक्चर्स होंगे नहीं होंगे, नहीं तो ऐसा करेंगे कि भाई सैटरडे और संडे को साइंस का शेड्यूल कर लेंगे। जैसा आप लोगों का रिस्पांस रहेगा इस वीडियो में उसी हिसाब से फिर आगे देखेंगे, ठीक है। तो बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। एक बार कंफर्म कर दीजिए कि सारी चीज़ें प्रॉपर हैं फिर नहीं। हम्म, शुभम, कमल, अनीश, प्रवीण सर आपसे पढ़ के फिफ्टी टू एट्टी परसेंट क्लास में ही समझ आ जाता है। अच्छा सचिन जी, बहुत अच्छी बात है। सर ये वीडियो रहेगी या डिलीट हो जाएगी? <laughs> ये तो हम नहीं बताएंगे। वॉल्यूम इंक्रीज प्लीज़। अच्छा अभी वॉल्यूम ठीक आ रहा है। चलिए भाई स्टार्ट करते हैं ज़्यादा बिना टाइम वेस्ट किए हुए। और जो मैं ब्रेक लूँगा, टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे, ब्रेक मैं ले लूँगा, जैसे पाँच क्वेश्चन के बाद आपका जो भी डाउट रहेगा वो आप पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। और ये सारे पी, मतलब इसमें एक भी ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो आपका आया ना हो, ठीक है। ये सारे आपके पी वाई क्यूज़ ही हैं, उसी के थ्रू हम यहाँ पे, और लास्ट में मैं एक तरह से ये समराइज़ करने वाला हूँ आपको कि किस पर्टिकुलर टॉपिक से, फिजिक्स से, केमिस्ट्री से, बायोलॉजी से, एंड किस पर्टिकुलर टॉपिक से, ये तो सब्जेक्ट हो गया, एंड किस पर्टिकुलर टॉपिक से कि भाई डाइजेशन से, पीरियोडिक टेबल से, या फिर आपका जो मैकेनिक्स है इन फिजिक्स, कहाँ से क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। यहाँ पे इस तरह से मैंने कोई सेलेक्ट करके नहीं लिए कि भाई पचास हैं तो मैं आ, कुछ सोलह क्वेश्चन ले लेता हूँ फिजिक्स के, सत्रह साइंस के, उसके केमिस्ट्री के और सत्रह बायो के ले लेता हूँ। ऐसा मैंने यहाँ पे कोई इक्वालिटी प्रमोट करने की कोशिश नहीं की है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के बीच में। मैंने जो भी क्वेश्चंस रैंडम पिक किए और पचास वो रैंडम क्वेश्चंस हैं, तो वो हमें एक तरह से आइडिया दे देंगे बेटर तरह से। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि एग्जैक्टली यही आ जाएंगे, बट कहीं ना कहीं अब ये आइडिया नहीं देगा तो फिर और क्या चीज़ हमें आइडिया दे सकता है, पी वाई क्यूज़ नहीं देंगे तो। तो पहला क्वेश्चन है, by which of the following processes are metals of high reactivity extracted from purified molten ore. निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया द्वारा उच्च प्रतिक्रिया वाला, वाली धातुओं का निष्कासन होता है। अब और की बात करें, और क्या होता है? और वो होता है जिसमें कि मेटल होता है, यानी कि धातु होता है, प्लस उसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ होती हैं। जब हम माइनिंग करते हैं, जब हम एक तरह से खुदाई करते हैं, ठीक है, माइनिंग करते हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि भाई सीधे गोल्ड निकल आया, सीधा एल्यूमिनियम निकल आया, सीधे आयरन निकल आया। उसको हमें पहले प्योरीफाई करना पड़ता है। वो और होती है जो निकलती है, उसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ मिली होती हैं, जिसको कि हम गैंग के नाम से भी जानते हैं। अगर आपसे पूछ ले व्हाट इज़ गैंग, तो गैंग और में एक इम्प्योरिटी होती है, तो उस इम्प्योरिटी को हटाना होता है और फाइनली वो मेटल हमें निकालना होता है, और वो निकालने के ये तरीके हैं। अब ये क्वेश्चन डायरेक्टली आप ये देख लीजिए, एन सी ई आर टी का यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट लगा रखा है, जो मैंने आपको कल बात बता रहा था कि भाई आपके मोस्टली जो क्वेश्चंस आते हैं वो N C E R T based आते हैं, और वो उसका एक जीता जागता उदाहरण ये है जो, जो मैंने यहाँ पे आपका स्क्रीनशॉट लगा रखा है। अब कोई भी जब हम और निकालेंगे तो हम ये देखेंगे कि वो किस और की, मतलब किस मेटल की ओर है। अगर वो मेटल ऑफ हाई रिएक्टिविटी है, अब ये रिएक्टिविटी सीरीज भी पढ़ेंगे, एक स्टोरी है कैटरीना कैफ की, उससे पढ़ेंगे इसको, ठीक है, और अभी के अभी आपको याद हो जाएगा। तो मेटल्स तीन तरह, तीन कैटेगरी में इसको पहले कैटेगराइज करेंगे, metals of high reactivity, metals of medium reactivity, metals of low reactivity, यानी जो बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील होते हैं, जो कम होते हैं, और जो मतलब जो बीच में होते हैं, जो सबसे कम होते हैं। जैसे मैं हाई रिएक्टिविटी अगर बात करूँ तो सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ये सब आएंगे हमारे हाई रिएक्टिविटी में। तो इनको कुछ नहीं, इनको इनका इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है। अब इलेक्ट्रोलिसिस क्या होता है? इलेक्ट्रो का मतलब होता है इलेक्ट्रिसिटी और लिसिस का मतलब होता है ब्रेकडाउन। तो यानी कि इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करके जब आप आयंस को ब्रेक डाउन करते हैं, that is called as electricity. इसमें एक कैथोड होता है, एक एनोड होता है, और इसमें जो ये लिक्विड सा होता है इसको हम इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। तो इलेक्ट्रोलिसिस कर दीजिए, सीधा आपको प्योर मेटल मिल जाएगा। जो मेटल्स ऑफ मीडियम रिएक्टिविटी होते हैं उसको हम या तो कार्बोनेट ओर में बदलते हैं या फिर सल्फाइड ओर में बदलते हैं, जो भी बदलना आसान रहता है। अब जैसे हमने इसको कार्बोनेट ओर में बदल लिया, ठीक है, यूजिंग दी कैल्सिनेशन का मेथड हम उसको ऑक्साइड में तब्दील करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो एल्यूमिनियम कहीं ना कहीं हमारा जो मेटल है विद मीडियम रिएक्टिविटी हो जाएगा। अच्छा, एल्यूमिनियम की एक और बताइए आप जिसका नाम बी से शुरुआत होता है और इसका टॉप मोस्ट प्रोड्यूसर कौन सा स्टेट है। अभी रिसेंटली मैंने मिनरल वाली क्लास ली थी, एक तो स्टेट बताइए इंडिया में और ओवरऑल वर्ल्ड में कौन है। तो या तो अगर कार्बोनेट हो रहा है तो हमें कैल्सिनेशन का यूज़ करके ऑक्साइड में तब्दील करना पड़ेगा, या अगर सल्फाइड हो रहा है तो रोस्टिंग करनी पड़ती है उसकी, कैरीमिनाटी को बुलाएंगे, ठीक है, उससे रोस्टिंग करवाएंगे और ऑक्साइड में तब्दील करेंगे। अब इस ऑक्साइड जो बना है इसका रिडक्शन करेंगे। रिडक्शन किसका यूज़ करेंगे? जैसे फॉर एग्जांपल हमने कार्बन का यूज़ कर लिया, फिर कार्बन मोनोऑक्साइड का यूज़ कर लिया। क्यों करते हैं? ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को हटाने के लिए, और ये करके हमें प्योरीफिकेशन यानी कि जो हमारा मेटल होता है वो प्योरीफाई हो जाता है। और ये हमारी और है बॉक्साइट, ठीक है, बॉक्साइट। स्टेट की अगर बात करें उड़ीसा है, और अगर कंट्री की बात करें तो ये ऑस्ट्रेलिया है। क्लियर। अब आते हैं लो रिएक्टिविटी के जो मेटल्स होते हैं उनको सिर्फ सल्फाइड ओर में तब्दील करना है। इसमें कंफ्यूजन नहीं है, कंफ्यूजन यहाँ पे है कि भाई कार्बोनेट में बदलें या फिर सल्फाइड में, जिनका लो रिएक्टिविटी है, जैसे कि सिल्वर हो गया हमारा, सिल्वर, सिल्वर में यहाँ तक कि जो रस्टिंग लगती है, जो जंग लगती है, जैसे कि आयरन में लगती है, लाल कलर की ऑक्साइड बनता है उसका। सिल्वर में सिल्वर सल्फाइड की ब्लैक कलर का ये बनता है, ठीक है। तो मेटल्स ऑफ जो लो रिएक्टिविटी होते हैं उनको सल्फाइड में तोड़ते हैं, उनकी रोस्टिंग करवाते हैं। रोस्टिंग यही, अब सेम चीज़ होगा। अब इसका क्या करेंगे, वही रिडक्शन करके और मेटल में तब्दील कर लेंगे, ठीक है। तो ये इसका प्रोसेस हो जाएगा रिफाइनिंग का। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, पूछ रहा है हाई रिएक्टिविटी, तो answer would be option number second, electrolysis. Clear. दूसरा क्वेश्चन है, which of the following type of medicine is use to treat indigestion, यानी इनडाइजेशन यानी अपचन। जब हमारा खाना पचता नहीं है तो उसको पचाने के लिए हम किस प्रकार की दवा का इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल सही है सुरजीत, सोनम, अमन, हम्म, अशरफ, सौरभ, ऋतुर, हम्म, सबका सही है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि इनडाइजेशन को ट्रीट करने। इनडाइजेशन का मतलब क्या है, जब आप बहुत ज़्यादा, ठीक है, एकदम <laughs> खूब सारे आप मतलब खाना खा लिए, उसके बाद होगा क्या, उसके बाद होगा ये कि इनडाइजेशन होगा, एसिडिटी होगी पेट में आपके, ठीक है, एसिडिटी होगी पेट में। एसिडिटी क्यों होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा एसिड रिलीज़ होगा। अब एसिड क्यों रिलीज़ होगा वो पूरा डाइजेशन का यहाँ पे प्रोसेस समझ लो। पहले तो सबसे पहले तुमने खाना कहाँ रखते हो, अपने थोबड़े में, यानी कि अपने मुंह में, माउथ में। तो जो तुम्हारा डाइजेशन है वो माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है। माउथ में आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे मैं वाइट कलर का यूज़ कर लेता हूँ, माउथ में आपको देखने को मिलेगा सलाइवा। ये सलाइवा क्या करता है, सबसे पहले तो जो कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हैं, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स हैं, इसको सिंपल में ब्रेक करने का काम करता है। जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है उसको सिंपल में ब्रेक करेगा। देन उसके बाद ये आपको दिख रहा होगा, ये है हमारी आहार नली, जिसको हम बोलते हैं ईसोफेगस, फूड पाइप, या हम इसको ईसोफेगस के नाम से भी बोलते हैं। ध्यान रखना, इसको एलिमेंट्री कैनाल नहीं बोलते हैं। एलिमेंट्री कैनाल अभी हम देखेंगे किसको बोलते हैं। तो ये हमारी फूड पाइप या फिर ईसोफेगस हो गया। अच्छा, विंड पाइप किसको बोलते हैं, कमेंट में बताइए। ये फूड पाइप से खाना सीधे जाएगा इसमें। ये क्या है हमारा, दिस इज आवर स्टमक, ये है हमारा पेट। अब पेट में क्या होगा, स्टमक में, तो स्टमक में दो आपके एंजाइम रिलीज होंगे। सबसे पहले तो आपका एक एसिड रिलीज होगा एच सी एल। ये एच सी एल क्या करेगा, ये एच सी एल का मेन काम होता है मीडियम को एसिडिक बनाना, और इसमें खाने में अगर कोई बैक्टीरिया वगैरह फिर कोई भी अनवांटेड चीज़ आ गई है तो उसको किल करना मीडियम को एसिडिक बना के। अब ये मीडियम एसिडिक सिर्फ बैक्टीरिया को किल करने के लिए नहीं बनाता है, बल्कि एक और काम के लिए बनाता है, और वो काम ये है कि पेप्सिन जो है वो फंक्शन कर सके। इस पेप्सिन का काम होता है प्रोटीन को अमीनो एसिड्स में ब्रेक करना। ये क्या करता है, प्रोटीन को अमीनो एसिड्स में ब्रेक करता है, तोड़ता है। तो ये तभी कर पाएगा जब मीडियम उसको एसिडिक मिलेगा पेट के अंदर, तो वो एच सी एल काम करके देखता है। अब ये एच सी एल से हमारी जो इनर लाइनिंग स्टमक है वो डिस्ट्रॉय ना हो, इसलिए इनर लाइनिंग ऑफ स्टमक जो है वो म्यूकस मेम्ब्रेन की बनी होती है, यानी कि श्लेष्मा झिल्ली की बनी होती है, म्यूकस मेम्ब्रेन, ठीक। सो that ये जो ये एच सी एल है, क्योंकि ये गैस्ट्रिक जूस है एक तरह से हम बोल सकते हैं, ये क्या है, गैस्ट्रिक जूस। और इसका जो पी एच वैल्यू होता है, कोई गेस करना चाहिए कितना होता है गैस्ट्रिक जूस का पीएच वैल्यू, ये हाईली एसिडिक होता है with a pH value of 1.6।
तो इसलिए उसको प्रोटेक्ट करता है म्यूकस मेम्ब्रेन। अब आप जा, खाना ज़्यादा खा लेंगे तो ज़्यादा रिलीज होगा एसिड, और जब ज़्यादा रिलीज होगा एसिड तो एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए आप यूज़ करेंगे बेस का। अम्ल को न्यूट्रलाइज करने के लिए आप किसका यूज़ करेंगे? क्षार का। और इस, इसको बोल, इससे क्या बनेगा? इससे बनेगा सॉल्ट यानी लवण और वाटर। इसको हम क्या बोल रिएक्शन बोलते हैं, जरा कमेंट में बताइए। इसको हम बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, यानी कि उदासीकरण अभिक्रिया। और ये जो हमने बेस यूज़ किया वो उसको बोलते हैं एंटासिड। एक एंटासिड का जरा एग्जाम्पल लिख दीजिए कमेंट में, हिंट देता हूँ, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम हिंट है आपके लिए। अब ये जो खाना है पूरा डाइजेशन भाई कंप्लीट कर लेते हैं, है ना। तो स्टमक में खाना जाने के बाद अब ये खाना जो आपको ये, ये दिख रहा है ना, ये क्या है? ये आपकी छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, और ये है आपकी लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत। ये जो बड़ी आंत है ये बड़ी दिख रही है आपको, साफ साफ दिख रहा है बड़ी है, लेकिन लेंथ में छोटी है। लेंथ में मात्र एक दो मीटर की होगी, लेकिन ये जो इस तरह से राउंडेड फॉर्म में अंदर एकदम देख रहे हो कैसे सिकुड़ के बैठी हुई है स्मॉल इंटेस्टाइन, इसकी लंबाई लगभग सात से आठ मीटर होती है। पेट में यानी स्टमक के बाद ये खाना आपका जाएगा इस स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, किसके थ्रू? यहाँ पे होती हैं स्फिंक्टर मसल्स, यहाँ पे होती हैं स्फिंक्टर मसल्स, और इन स्फिंक्टर मसल्स के थ्रू खाना जाएगा, पहुंचेगा स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत में। और छोटी आंत में आपका बहुत इंपॉर्टेंट डाइजेशन होता है। जो साइट ऑफ मेजर डाइजेशन है वो स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत में ही होता है। जैसे अगर हम बात करूँ छोटी आंत में क्या क्या होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में सबसे पहले तो क्या होता है, बाइल जूस आता है, बाइल जूस। ये जो बाइल जूस है इसको लिवर जो है फेंक के मारता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, बट इसको स्टोर कहाँ के रख करके रखा जाता है, इसका स्टोरेज होता है गॉल ब्लैडर में। ऐसे याद कर सकते हैं कि आप गाल में भर के रखा हुआ है, यानी कि जो पित्त की थैली है वहाँ पे आपका पित्त का रस जो है वो स्टोर्ड है। इसमें क्या होता है, ये दो काम आपका करता है, एक तो मीडियम को बेसिक बनाएगा और दूसरा इसमें बाइल जूस का जो काम होता है वो इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स का होता है। इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स यानी कि जो बड़े बड़े फैट के ग्लोब्यूल्स हैं उनको छोटे में तब्दील कर देना, that is called as emulsification of fats. And इसके बाद यहीं पे स्मॉल इंटेस्टाइन में ही आपका पैनक्रियाटिक ग्लैंड भी यहीं पे मौजूद होता है, जिसको हम बोलते हैं पैनक्रियाज। ये तो हो गया हमारा यकृत लिवर, जो कि सबसे बड़ी ग्रंथि है। और ये ध्यान रखना कि लिवर में पावर ऑफ रीजनरेशन होती है। रीजनरेशन का मतलब ये है कि ये फिर से रीजनरेट कर सकता है, और ये रीजनरेशन का पावर आता है इसके पास क्यूपफर सेल्स होती हैं उसकी वजह से। एंड लिवर की स्टडी को क्या बोलते हैं आप कमेंट में बताएंगे। अब ये जो पैनक्रियाज है एक हमारा मौजूद होता है लिवर के पास में, जिसको यकृत बोलते हैं, जो कि सेकंड लार्जेस्ट ग्लैंड है। ये पैनक्रियाटिक जूस फेंक के मारता है। ये कहाँ पे स्टोर होता है? ये पैनक्रियाज में ही स्टोर होता है। इसे आपको दिक्कत लेने वाली बात नहीं कि भाई ये कहाँ पे स्टोर होता है। जैसे बाइल जूस फेंक के कोई और मारता है लिवर, लेकिन स्टोर होता है आपका गॉल ब्लैडर में। तो पैनक्रियाटिक जो जूस होता है इसमें आपके कौन कौन से एंजाइम्स होते हैं? ये हमारे एंजाइम्स है जो फूड के डाइजेशन में हेल्प कर रहे हैं। एक तो होता है हमारा ट्रिप्सिन होते बहुत सारे हैं, लेकिन मेन अगर हम एंजाइम की बात करें, ट्रिप्सिन हो गया और आपका लाइपेस हो गया। ट्रिप्सिन क्या करता है? वही जो पेप्सिन करता है। पेप्सिन क्या कर रहा था? प्रोटीन को अमीनो एसिड में ब्रेक कर रहा था। प्रोटीन को अमीनो एसिड्स में ब्रेक करने का काम कर रहा था ट्रिप्सिन। अब ये ट्रिप्सिन जो है बेसिक मीडियम में ही फंक्शन कर सकता है। याद करो बाइल जूस ने फेंक, मतलब लीवर ने बाइल जूस फेंक के मारा था, जो कि दो काम करता है, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट और मीडियम को बेसिक बनाने का काम करता है। ये मीडियम को बेसिक इसीलिए बना रहा है because trypsin, trypsin तभी फंक्शन कर पाएगा जब मीडियम बेसिक होगा, जिस तरह से पेप्सिन तभी फंक्शन कर पा रहा था जब मीडियम एसिडिक था। और लाइपेस का काम होता है फैट को फैटी एसिड्स में ब्रेक कर देना, ठीक। ये होता है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन में आपको फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस देखने को मिलेंगे, पूरा ही कर लेते हैं, ठीक है। वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस का नाम क्या होता है जरा बताइए? फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस, यानी कि फिंगर की तरह आपको ये स्मॉल इंटेस्टाइन की जो आउटर वॉल है उसमें देखने को मिलते हैं। इनका नाम है विली, और ये विली का काम होता है to increase the surface area for food absorption. जो भी फूड मतलब डाइजेस्ट हुआ है उसका एब्जॉर्प्शन भी तो होगा अब डाइजेशन के बाद, तो उसके लिए पृष्ठीय क्षेत्रफल बढ़ाना, ये इसका मेन कार्य होता है। एंड then small intestine के बाद ये खाना जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन में। यहाँ पे आपका मेन जैसे आपका एक सिलोम करके होता है, ठीक है, उसके बाद रेक्टम होगा यहाँ पे। इसका सिलोन का जो मेन काम होता है वो ये होता है कि जो भी थोड़ा बहुत पानी बच गया है उसको एब्जॉर्ब कर लेना, एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर, ठीक है, एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर। एंड इसके बाद होता है आपका रेक्टम, रेक्टम के बाद ये होता है एनस, जिसको हिंदी में गूदा बोलते हैं। अब ये जहाँ पे, अब बात ये आती है कि एलिमेंट्री कैनाल क्या होता है। तो एलिमेंट्री कैनाल जिसको आहार नली भी बोल देते हैं, ये वो पार्ट होता है जहाँ जहाँ पे आपका खाना जाता है। एलिमेंट्री कैनाल में खाना कहाँ कहाँ जा रहा है? सबसे पहले तो मुंह में हमने रखा था, माउथ में। इसके बाद कहाँ पे? इसके बाद ईसोफेगस में खाना गया। ईसोफेगस के बाद कहाँ पे गया? स्टमक में जाके टपका था। स्टमक के बाद कहाँ पे गया था? स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, देन बड़ी आंत, देन आपका ये एनस में। तो ये सारे पार्ट होंगे एलिमेंट्री कैनाल के, लेकिन आपको ध्यान रखना है लिवर जिसका रोल है डाइजेशन में, पैनक्रियाज यानी कि जो यकृत जिसका रोल है डाइजेशन में, ये एलिमेंट्री कैनाल का पार्ट नहीं है क्योंकि खाना यहाँ पे नहीं जा रहा है। एंटासिड का एग्जाम्पल हो जाएगा आपका मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, मैग्नीशिया का दूध, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है एम जी ओ एच का होल ट्वाइस। और ये फॉर्मूला किस तरह से लिखा जाता है वैलेंसी का यूज़ करके, अगर क्वेश्चन होगा तो देखेंगे, नहीं तो फिर आगे कभी देखेंगे अगर आप लोग का रिस्पांस ठीक रहा, अगर आगे हम साइंस कंटिन्यू रखेंगे तो। एंटीबायोटिक से आप रिकॉल कर सकते हैं, पहली एंटीबायोटिक का नाम क्या था? पेनिसिलिन था। और इसकी डिस्कवरी किसने करी थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने करी थी। एंड जो एंटीबायोटिक्स होती हैं वायरस की वजह से जो बीमारियां होती हैं उसके खिलाफ ये काम नहीं करती हैं। क्यों? क्योंकि जो बैक्टीरिया होता है उसका फॉर्मेशन होता है सेल वॉल के थ्रू, और वायरस उस सेल वॉल को बनाती नहीं है, उस तरह से उनका फॉर्मेशन होता नहीं है, तो इसलिए एंटीबायोटिक उनके खिलाफ काम नहीं करती हैं। और ये सेल वॉल जरा कमेंट बताइए कि जो हमारा बैक्टीरिया होता है उसकी सेल वॉल किससे बनी होती है। In which of the following tissues Are the cells living elongated and irregularly thickened at the corners. बिल्कुल सही है संतोष, ज्योति, अमन, सुरभि, सूर्य कश्यप, चंदन, सबका सही है। एम जी एच का होल ट्वाइस, ठीक है। तो cells living elongated and irregularly thickened at the corners, यानी कि कुछ लिखा लिख गया <laughs> चलो लिखा हुआ है यहाँ पे, तो मुझे लगा कि सिर्फ डायग्राम ही लिखा भी हुआ है यहाँ पे। कॉलेनकाइमा, यहाँ पे आप देख सकते हैं इरेगुलरली थिकनिंग है कॉर्नर्स पे, तो ये कॉलेनकाइमा। लेकिन हम पूरा अभी प्लांट टिश्यू समझ लेते हैं। अब टिश्यू होते क्या हैं, तो ग्रुप ऑफ सेल्स को बोलते हैं टिश्यू। जब सेल्स, एक तरह की सेल्स मिल जाती हैं तो उसको बोलते हैं टिश्यू। एक तरह की जब कोशिकाएं मिल जाती हैं तो टिश्यूज यानी ऊतक बोलते हैं। और जो बैक्टीरिया होता है उसकी जो सेल वॉल बनी होती है वो किसकी बनी होती है, पेप्टिडोग्लाइकन की, ठीक है, पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है इसके सेल वॉल, और ये कवर्ड होती है ग्लाइकोकैलिक्स से, ठीक है, ग्लाइकोकैलिक्स से ये कवर्ड होती है। अब यहाँ पे आते हैं भाई टिश्यूज़, प्लांट टिश्यूज़ यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, बिकॉज दो टिश्यूज़ को हम दो कैटेगरी में कैटेगराइज कर सकते हैं, एक तो पादप ऊतक और दूसरे जंतु ऊतक, यानी कि plant tissues and animal tissues. तो टिश्यूज़ यहाँ पे हम प्लांट टिश्यूज़ की बात कर रहे हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इनको हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक को बोल सकते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़ यानी कि विभज्योतक ऊतक, मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़, और दूसरे को बोल सकते हैं परमानेंट टिश्यूज़ यानी कि स्थायी ऊतक। अब ये जो परमा मेरिस्टेमेटिक है, इनको विभज्योतक ऊतक क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इनका विभाजन हो रहा है, इनका डिवीजन हो रहा है। इनमें ध्यान रखना, इनमें अभी सेल डिवीजन हो रहा है। जब इनमें सेल डिवीजन होना बंद हो जाता है through then through the process of differentiation, यानी कि विभेदन इसको बोलेंगे ना, तो विभेदन की प्रक्रिया के थ्रू, डिफरेंशिएशन के प्रोसेस के थ्रू, ये जो आपका मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़ हैं यही परमानेंट टिश्यूज़ में तब्दील हो जाती हैं, कन्वर्ट हो जाती हैं। खैर, मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़ के तीन टाइप होते हैं, एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़, दूसरे होते हैं लेटरल, या फिर इसमें पहले लिख लो इंटरकैलरी, इंटरकैलरी नोट्स, और तीसरे होते हैं हमारे लेटरल मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़। जो पहले दो हैं उनका मेन काम होता है प्लांट की ग्रोथ को सपोर्ट करना, कि किस तरह से पेड़ बढ़ सके। ये जो होता है एपिकल, ये tips of roots and shoots में आपको देखने को मिलेगा, जो रूट्स एंड शूट्स हैं उसके टिप्स में। अगर मान लो कि भाई बकरी आई, ठीक है, <laughs> मान लो कोई पेड़ है वो बकरी आई, उसने टिप्स को खा लिया, तो क्या प्लांट की ग्रोथ होगी नहीं? या फिर अगर आपने कभी गन्ने में देखा हो तो इस, इस तरह से नोट्स होती हैं, तो वो होती हैं इंटरकैलरी नोट्स, जो कि प्लांट के ग्रोथ में हेल्प करती हैं। ये तो ग्रोथ में हेल्प कर रहे हैं, हाइट में, हाइट में हेल्प कर रहे हैं। ये भी एक तरह से ग्रोथ में ही है, एक तरह से जो मेरिस्टेमेटिक है वो ग्रोथ में ही हेल्प कर रहे हैं, ये सारे ग्रोथ में हेल्प कर रहे हैं तीनों। लेकिन अगर हम बात करें जो एपिकल और इंटरकैलरी, ये हाइट बढ़ाने में हेल्प कर रहे हैं, ठीक है भाई। ग्रोथ दो तरह से हो सकती है, एक तो ऐसे ऐसे हो सकती है या ऐसे ऐसे हो सकती है। तो जो ऐसे हाइट वाली ग्रोथ है वो ये दोनों करते हैं, और जो इसको बोलते हैं लेटरल जो होता है ना, ये विड्थ बढ़ाता है प्लांट की विड्थ। और ये प्रेजेंट कहाँ पे होता है, गर्थ ऑफ स्टेम में, ठीक है, गर्थ ऑफ स्टेम में ये प्रेजेंट होता है, यानी साइड में प्रेजेंट होता है। जैसे फॉर एग्जांपल ये है ना, ये इस तरह से, इस तरह से पेड़ है, तो ये साइड में प्रेजेंट होगा, उससे इसकी विड्थ बढ़ती है। अब मैंने बताया जब ये डिफरेंट, मतलब ये आपके सेल डिवाइड हो हो के रुक जाएंगे, थम जाएंगे, तो through the process of differentiation ये परमानेंट टिश्यूज में बदल जाएंगे। परमानेंट को हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एक तो सिंपल परमानेंट और दूसरे को बोल सकते हैं कॉम्प्लेक्स परमानेंट। सिंपल परमानेंट और कॉम्प्लेक्स। अगेन ये जो सिंपल परमानेंट है इसको हम फर्दर कैटेगराइज कर सकते हैं किसमें, यहाँ पे, हाँ ठीक है जगह है, तो यहाँ पे मैं इस तरह से कर देता हूँ सिंपल परमानेंट, ये हम परमानेंट अब टिश्यूज़ पढ़ रहे हैं, और दूसरे कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यूज़। भले नाम से आपको लग रहा हो ये सिंपल है लेकिन ये कॉम्प्लेक्स है, और ये आपको कॉम्प्लेक्स लग रहा हो लेकिन नाम से ये सिंपल है। कैसे? इसके डिफरेंट टाइप्स हैं, जैसे कि पहला है पैरेन्काइमा, ध्यान से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, ठीक है, कॉलेनकाइमा, एंड तीसरा है हमारा स्क्लेरेनकाइमा, ठीक है, स्क्लेरेनकाइमा। अब ये जो पैरेन्काइमा है इसका मेन काम होता है फूड का स्टोरेज का, फूड स्टोरेज का। इसके दो प्रकार होते हैं, वैसे इसके दो बेटे हैं पैरेन्काइमा की अगर बात करें, एक तो है क्लोरेन, क्लोरेनकाइमा और दूसरा है एरेनकाइमा। ध्यान रखना एरेनकाइमा कोई अलग से टाइप नहीं है, पैरेन्काइमा का ही बेटा है ऐसे समझ लो। क्लोरेनकाइमा क्लोरोफिल है तो भाई फूड के प्रोडक्शन में हेल्प करेगा, खाना बनाने में हेल्प करेगा। जरा बताओ क्लोरोफिल में कौन सा मेटल पाया जाता है। और एरेनकाइमा इसमें क्योंकि एयरी स्पेसेस होती हैं जिसकी वजह से जो प्लांट है वो फ्लोट कर पाते हैं, तैर पाते हैं। तो जो भी पेड़ तैरते बहुत ज़्यादा हैं, अगर जैसे कमल, कमल का फूल देखो ये सब, तो इनमें एरेनकाइमा क्योंकि बहुत ज़्यादा होता है तो इसलिए तैर पाते हैं ये। देन बात करें कॉलेनकाइमा की, तो ये प्लांट को फ्लेक्सिबिलिटी, लचीलापन प्रोवाइड करने में हेल्प करते हैं। तो जैसे कि आंधी आती है जोर से, ऐसे तो नहीं पेड़ तुरंत टूट जाता है, बहुत झुक जाता है। झुक इसलिए जाता है क्योंकि वो फ्लेक्सिबल होता है, क्योंकि उसमें कॉलेनकाइमा होता है, ठीक है। ये आपको यहाँ पे इरेगुलर जो थिकनिंग होती है कॉर्नर्स में, या फिर जो हमारी पत्ती होती है ना, पत्ती इस तरह से, ठीक है, ये पत, जो पत्ती होती है इसमें यहाँ पे भी ये प्रेजेंट होता है, ये जो पार्ट होता है यहाँ पे भी कॉलेनकाइमा आपका प्रेजेंट होता है। एंड टॉकिंग अबाउट स्क्लेरेनकाइमा, तो ये एक तरह से प्लांट को रिजिडिटी एंड टफनेस प्रोवाइड करता है, रिजिडिटी एंड टफनेस। ये डेड सेल से बना होता है स्क्लेरेनकाइमा, ठीक है, डेड सेल से बना होता है, मृत कोशिकाओं से। और स्क्लेरेनकाइमा के अगर जैसे एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो ये बहुत पूछा जाता है, हस्क ऑफ कोकोनट, जिसको बोलते हैं नारियल की भूसी, हस्क ऑफ कोकोनट जो आउटर कवरिंग होता है नारियल का, उसमें ये प्रेजेंट होता है आपका, ठीक है। एंड कुछ मैंने क्वेश्चन पूछा था आपका, मैग्नीशियम मेटल हो जाएगा वो। अब कॉम्प्लेक्स की बात करें तो कॉम्प्लेक्स दो तरह के होते हैं, एक जाइलम और दूसरे फ्लोएम। जाइलम क्या करते हैं, ये ट्रांसपोर्ट करते हैं, ये क्या है दोनों जाइलम फ्लोएम कंडक्टिंग टिश्यूज है, कंडक्ट करते हैं। जाइलम क्या कंडक्ट करता है, वाटर एंड मिनरल्स को कंडक्ट करता है। फ्लोएम, जाइलम जल को और फ्लोएम फल को, यानी कि ये फूड को ट्रांसपोर्ट करता है। इसके टाइप्स भी पता होना चाहिए, जैसे चलो अब यहाँ पे तो जगह नहीं है, आगे भी अगर हम लोग देखेंगे तो और भी इसमें चीज़ें विस्तार करेंगे। जैसे जाइलम के टाइप्स होते हैं, जाइलम वेसल, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जाइलम वेसल होते हैं, जाइलम ट्रेकाइड्स होते हैं, जाइलम पैरेन्काइमा होता है, जाइलम फाइबर होता है, ठीक है, तो ये वेसल होता है, ये सब इसके पार्ट होते हैं। आप कमेंट बताइए फ्लोएम के क्या पार्ट्स होते हैं, देखते हैं को कितना पता है। ठीक है, तो सही answer option number A collenchyma. यहाँ पे आई थिंक मैंने गलत स्पेलिंग लिख दी थी कॉलन काइमा की, सॉरी फॉर दैट, एच नहीं आएगा। ठीक है, तो कॉलन काइमा, ऑलराइट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is a sapro saprotroph. इनमें से कौन एक सैप्रोट्रॉफ है? सैप्रोट्रॉफ का मतलब क्या होता है? सैप्रोट्रॉफ का मतलब वो होता है जो डेड एंड डिकेइंग मैटर पे, डेड एंड डिकेइंग मैटर पे अपना खाना ढूंढे, यानी कि जो चीज़ सड़ रही है उसमें अपना जो खाना ढूंढता है। बिल्कुल, हाँ, लैंग्वेज हिंदी प्लीज़। अच्छा राहुल जी, मोदी हटाओ देश बचाओ, ठीक है, यहाँ पे कमेंट मत करिए, अभी पढ़ लीजिए, ठीक है। आपको टाइम आउट ही कर देते हैं, नहीं तो आप मानेंगे नहीं। आप पढ़ने आए कि मतलब एल्गे आंसर आ रहा है, गलत है भाई, एल्गे नहीं है, संजय का सही है, नहीं एल्गे चलो गलत दे रहे आंसर गलत है, एल्गे नहीं होगा, इसका सही आंसर होगा मशरूम। मशरूम एक तरह का फंगस है, ठीक है, मशरूम एक तरह का फंगस है, और फंगस होते हैं हमारे सैप्रोट्रॉफ जो डेड एंड डिकेइंग मैटर पे फीड करते हैं। अब आप में से काफ़ी लोगों ने बोला एल्गे, एल्गे तो सर ऑटोट्रॉफ होता है, ऑटोट्रॉफ मतलब जो अपना खाना खुद से ढूंढते हैं, जो अपना खाना खुद से ढूंढते हैं। स्टडी ऑफ एल्गे बताइए क्या बोलते हैं, एल्गे के यानी कि शैवाल के अध्ययन को क्या बोलते हैं ये बताइए। और टाइप्स ऑफ एल्गे, जैसे फॉर एग्जांपल ग्रीन एल्गे को किस नाम से जानते हैं, ग्रीन एल्गे को किस नाम से जानते हैं, रेड एल्गे को किस नाम से जानते हैं, ब्राउन एल्गे को किस नाम से जानते हैं, रेड ग्रीन ब्लू मतलब सॉरी ब्राउन, इनको किस नाम से जानते हैं आप कमेंट बताइए। तो ग्रीन को हम जानते हैं, और ब्लू ग्रीन एल्गे को किस नाम से जानते हैं जरा बताइए, ब्लू ग्रीन एल्गे। तो ग्रीन की अगर बात करें तो जानते हैं इसको क्लोरोफाइके के नाम से, क्लोरोफाइके। रेड को जानते हैं रोडोफाइके, रोडोफाइके। ब्राउन को जानते हैं फाइयोफाइके, ठीक है, फाइयोफाइके। एंड ब्लू ग्रीन को बोलते हैं साइनो बैक्टीरिया। और इसके एग्जाम्पल्स जल्दी से दे दीजिए कुछ। एक आपका एन से शुरू होता है, एक आपका ए से शुरू होता है। चलो एन वाला मैं बताता हूँ, ए वाला आप बताइए, नॉस्टॉक, ठीक है, तो ये आपका एक साइनोबैक्टीरिया होता है। प्रोकैरियोटिक होता है कि यूकैरियोटिक होता है जरा बताइए, बैक्टीरिया की अगर बात करें तो। तो बैक्टीरिया हमारा कैसा होता है, प्रोकैरियोटिक होता है, यानी इसमें ट्रू न्यूक्लियस नहीं प्रेजेंट होता है, सेल ऑर्गेनल नहीं प्रेजेंट होते हैं, ठीक। स्टडी को क्या बोलेंगे, फाइकोलॉजी बोल देंगे, फाइकोलॉजी। कवक के अध्ययन को क्या बोलते हैं हम, फंगस के, माइकोलॉजी, ठीक है, माइकोलॉजी। तो ये जो मशरूम होता है एक तरह का क्या है, सैप्रोट्रॉफ है, जो डेड एंड डिकेइंग मैटर जैसे जिसको हम डेट्रिटस के नाम से भी जानते हैं। जो एनवायरमेंटल साइंसेज हम पढ़ते हैं तो उसमें डिफरेंट तरह की फूड चेन पढ़ते हैं, तो उसमें एक डेट्रिटस फूड चेन भी पढ़ते हैं, डेट्रिटस फूड चेन। अब जैसे मशरूम, जैसे एल फंगस की बात करूँ, जैसे ब्रेड है, ब्रेड में फंगस लगता है ना, तो जब ब्रेड सड़ रही होती, डिके हो रही होती, तो उसमें फंगस लग जाती है, जिसको कि हम किस नाम से जानते हैं, राइजोपस के नाम से जानते हैं, ब्रेड मोल्ड के नाम से जानते हैं उसको, ब्रेड मोल्ड, जिसमें कि कौन सा फॉर्म ऑफ एसेक्सुअल, चलो आगे अभी देखेंगे, ठीक है। तो डेट्रिटस होता है वो, और डेट्रिटस यानी जो चीज़ सड़ रही है और जो चीज़ सड़ा रहे हैं जो ऑर्गेनिज्म, उनको बोलते हैं डेट्रीवोरस, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is the last element in the in Newland law of octaves classification, यानी ऑक्टेव्स वर्गीकरण के न्यूलैंड्स लॉ में निम्नलिखित में से कौन सा अंतिम, अंतिम तत्व है? अंतिम कौन सा है? रेडियम है, थोरियम है, आयरन है या फिर रूबिडियम है? तो यहाँ पे पहले अगर हम बात करें कि किस तरह से क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट शुरू हुआ, तो सबसे पहले तो डॉबरनायर ने दिया था अपना क्या, डॉबरनायर जी ने दिया था अपना ट्रायड का सिद्धांत, जिसको बोलते हैं लॉ ऑफ ट्रायड। ये लॉ ऑफ ट्रायड्स दिया था इन्होंने 1817 में, देन ये पब्लिश हुआ था 1829 में। तो दोनों ईयर आपको पता होने चाहिए। इन्होंने लॉ ऑफ ट्रायड में बोला था कि भाई जैसे लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, तो इनको अगर हम जैसे इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट के ऑर्डर में रखें तो इन दोनों का जो एटॉमिक वेट का जो एवरेज होगा वो बीच वाला होगा आपका। इसको बोलते हैं डॉबरनायर का लॉ ऑफ ट्रायड्स। फिर आए हमारे न्यूलैंड जी, ठीक है। न्यूलैंड जी ने क्या दिया? लॉ ऑफ ऑक्टेव्स, यानी कि अष्टांग का सिद्धांत। अब लॉ ऑफ ऑक्टेव्स इन्होंने दिया 1865 में, जहां पे अगेन इन्होंने एलिमेंट्स को इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट, यानी कि उनके परमाणु भार के इंक्रीजिंग एटॉमिक में, मतलब उन परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में इनको अरेंज किया। और इन इसको हम इन्होंने इसको म्यूजिकल नोट से कंपेयर किया। ये भी क्वेश्चन पूछता है कि किसने एलिमेंट्स को म्यूजिकल नोट से कंपेयर किया। जिस तरह से हम पढ़ते हैं ना सा रे गा मा पा दा नी, तो ये क्या है? म्यूजिकल नोट्स हैं हमारी, तो इससे इन्होंने कंपेयर किया है। तो इन्होंने ये बताया कि सा रे गा मा पा दा नी, नी के बाद फिर सा आता है, यानी कि इन्होंने बताया कि किस तरह से जो पहला एलिमेंट है जो आठवां एलिमेंट है, यानी कि eighth element would have a similar atomic weight as the as that of the first one, यानी पहले और आठवें का जो एटॉमिक वेट होगा परमाणु भार वो सेम होगा, ये इन्होंने बोला था न्यूलैंड जी ने, ठीक है। और इनकी जो पीरियोडिक टेबल दी थी इन्होंने उसमें रफली कितने एलिमेंट थे आप कमेंट बताइए। और उसमें से जो लास्ट था वो दैट वाज थोरियम। थोरियम हमारा एक रेयर अर्थ एलिमेंट भी आपको पता होना चाहिए, रेयर अर्थ एलिमेंट, और करेंटली ये एफ ब्लॉक का एलिमेंट है, एफ ब्लॉक का एलिमेंट है। हमें पता है कि हमारी जो पीरियोडिक टेबल है, जो हमारी आवर्त सारणी है, वो कुछ इस तरह से दिखती है, है ना, आवर्त सारणी, जिसमें कि यहाँ पे एस ब्लॉक है, यहाँ पे पी ब्लॉक है, ये आपका डी ब्लॉक, ये एस, ये पी, ये डी, और यहाँ पे एक्टिनाइड और लैंथ-, लैंथेनाइड और एक्टिनाइड सीरीज है, जिसको हम अलग से कैटेगराइज नीचे लिख के क्या बोल देते हैं, F block, inner transition metal बोल देते हैं। तो उसमें से जो एक्टिनाइड सीरीज है, एक्टिनाइड सीरीज जो एक्टिनियम से शुरू होती है, उससे बिलोंग करता है थोरियम। और थोरियम तुम्हें कहाँ, किसमें, कौन सी तरह की सैंड में देखने को मिलता है, जो मोनाजाइट सैंड होती है, जो तुम्हें साउथ इंडिया जैसे केरल, तमिलनाडु के कोस्ट यानी तटों में मिलेगी। अच्छा, रूबिडियम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे ऑप्शन नहीं है ये रखा हुआ है। रूबिडियम क्यों इंपॉर्टेंट है, कोई बताएगा यहाँ पे?
भाई जो पीवाईक्यू सीरीज में रेगुलर है वो बता सकते हैं रुबिडियम क्यों इंपॉर्टेंट है, और अभी आगे मेंडलीव वगैरह भी सारी चीज़ें हम देखेंगे। When a number of resistors are connected in series in a circuit, the value of the current is. Prasad, Jaya, Baisakhi, तूफान का देवता, क्या बात है भाई। चलिए तो ये क्वेश्चन का आंसर करिए। अब रुबिडियम इसलिए इंपॉर्टेंट है, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि प्राइमरीली हमारे तीन स्टेट ऑफ मैटर होते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस। इसके अलावा चौथा स्टेट ऑफ मैटर होता है प्लाज्मा और पांचवा होता है बोसॉन्स। अब ये जो प्लाज्मा होता है, जब गैस को हीट कर देते हैं तो उसके आ, वो आयनाइज हो जाती है, तो प्लाज्मा बन जाता है। अगर कूल कर दें absolute zero temperature which means zero kelvin में, तो उसमें बोसॉन्स बन जाएंगे। बोसॉन ये नाम कैसे पड़ा? इसको बोसॉन को बोलते हैं Bose Einstein condensate. Bose Einstein condensate ये फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर होता है। बोस सत्येंद्र नाथ बोस पे नाम पड़ा और ये अल्बर्ट आइंस्टाइन पे। तो इन्होंने नाइनटीन रफली ट्वेंटी फाइव के टाइम पे इन्होंने ये बोला था कि इस तरह अगर गैस को एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर रीच करवा दिया जाए तो बोसॉन्स बन जाएंगे, लेकिन उस तरह से उस समय पे फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं थी। तो बाद में 1955 सन 1955 के टाइम पे दो साइंटिस्ट एरिक कॉर्नेल, एरिक कॉर्नेल और कॉर्नेल और कार्ल वी मैन, इन दोनों लोगों ने रुबिडियम के एटम्स का यूज़ करके इसको बोसॉन्स बनाया और इसके लिए इनको नोबेल प्राइज भी मिला फिजिक्स में, ये ध्यान रखना आप, ठीक। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है connected in series in a circuit value of the current. तो जब हमारे जो सर्किट्स जो एक तरह से रेजिस्टर्स हैं वो दो तरह से कनेक्ट हो सकते हैं, या तो सीरीज या तो पैरेलल, या तो श्रृंखला में या फिर समानांतर श्रेणी में। तो जब वो श्रृंखला में सीरीज में कनेक्टेड होते हैं तो पूरे उसमें सिस्टम में करंट सेम रहता है, ठीक है। कहाँ है सेम भाई? ऑप्शन नंबर सेकंड में, ठीक है। करंट आपका सेम रहता है। जैसे फॉर एग्जांपल ये हो, ये है आपका, ठीक है, इसमें एक रजिस्टर लगा हुआ है, कहाँ चला गया यार, इसमें एक रजिस्टर लगा हुआ है आपका इस तरह से, ठीक है। फिर मान लो ये दूसरा रजिस्टर लगा हुआ है, ठीक है। फिर मान लेते हैं कि इधर से इस तरह से रजिस्टर लगा हुआ है, फिर इस तरह से रजिस्टर लगा हुआ है, इससे, ठीक है। तो अभी सीरीज़ में कनेक्टेड है। अगर मैं इस तरह से यहाँ पे इस तरह लगा दूँ तो ये पैरेलल में हो जाएगा देन, लेकिन जब तक ये सीरीज़ में रहेगा वहाँ वहाँ पे करंट जो है सेम पहुँचेगा। अगर इसको पाँच एम्पियर मिल रहा है तो इसको भी उतना ही, उसको भी उतना ही, उसको भी उतना ही। जो विभवांतर होगा, पोटेंशियल डिफरेंस होगा, वो अलग होगा, जो कि पैरेलल में सेम रहता है। जब जो रेजिस्टर्स होते हैं जब उनको हम समानांतर में जोड़ते हैं यानी कि पैरेलल में जोड़ते हैं, तो उस केस में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है यानी कि जो विभवांतर होता है वो सेम होता है। इसको मेजर किस में करते हैं पोटेंशियल डिफरेंस को? वोल्ट में मेजर करते हैं, वोल्टामीटर से मेजर करते हैं। और अगर हम बात करें करंट को किससे मेजर करते हैं, जरा बताइए कमेंट में। करंट की एसआई यूनिट क्या होती है?
एंड इसको हम किस डिवाइस से मेजर करते हैं? तो एसआई यूनिट की अगर बात करें तो क्या होती है, एम्पियर हो जाएगी। एंड मेजर किससे करते हैं, तो या तो एमीटर से कर लेंगे अगर हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड मेजर करना है, और उसके साथ अगर छोटा अमाउंट ऑफ करंट है, मैग्नीट्यूड ऑफ करंट है एंड डायरेक्शन भी मेजर करना है तो गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल कर लेंगे। अच्छा ये बताइए किसने magnetic effect of electric current दिया था, magnetic effect of electric current, और किसने heating effect of electric current दिया था? ये कमेंट में जल्दी से बताएंगे आप। तो मैग्नेटिक, और अगला क्वेश्चन करेंगे, name the metal that can be easily cut with a knife. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। तो मैग्नेटिक इफेक्ट की अगर बात करेंगे तो सही आंसर क्या होगा, हंस क्रिश्चियन, हंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड ने जो है डिस्कवरी करी थी, हंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड ने magnetic effect of electric current. और heating effect of electric current किसने डिस्कवरी करी थी, जेम्स पी जूल ने। ठीक है, अब इसके बारे में भी डिस्कशन काफ़ी कर सकते हैं कि किस तरह से डिस्कवरी करी थी, लेकिन अभी उतना नहीं करेंगे। Easily cut with a knife, यानी कि चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। तो these are sodium and potassium. अच्छा, सोडियम का कोई वो लैटिन नेम बताएगा, मतलब जिस लैटिन नेम से डिराइव हुआ है, जिसको हम केमिकल नेम भी बोल सकते हैं, कौन सा नाम है? तो ये इसका, इसका सिंबल होता है Na। क्यों? क्योंकि ये नाट्रियम से डिराइव हुआ है। ठीक है, नाट्रियम। अगर हम बात करें पोटेशियम की, ठीक है, पोटेशियम जिसका सिंबल क्या होता है, के, ये डिराइव हुआ है कैलियम से। ठीक है, कैलियम से। गोल्ड की अगर बात करें तो ये काफ़ी मैलिएबल है। मैलिएबल वो मेटल होते हैं जिनको हम पीट पीट के चादर बना सकते हैं, यानी कि उनको बीट बीट करके उनकी थिन शीट्स ड्रॉ कर सकते हैं। डक्टाइल किसको बोलते हैं? What does ductility means? Malleable का तो मतलब ये होता है कि आप पीट पीट के उनकी एकदम पतली पतली चादर बना दो। डक्टाइल का मतलब क्या होता है? तो मैलिएबल है एंड गोल्ड जो हमारा काफ़ी कम रिएक्टिव है। ये एक तरह का सोल्यूशन होता है दो एसिड्स का, ये दो एसिड्स का सोल्यूशन होता है जिसमें कि ये डिजॉल्व हो जाता है। वैसे रिएक्ट नहीं करता लेकिन इसमें ये रिएक्ट कर जाता है। ठीक है, तो अगर हम बात करें और ये बताइए कि जो एल्यूमिनियम है वो किस पर्टिकुलर ग्रुप से बिलोंग करता है एंड कॉपर में किस तरह की या फिर किस चीज़ की रस्टिंग होती है। तो अगर हम बात करें सोल्यूशन कौन सा होता है, इसको बोलते हैं एक्वा रेजिया। ठीक है, एक्वा रेजिया ये आपका सोल्यूशन होता है जिसमें कि दो एसिड्स होते हैं हमारे, एक तो एच सी एल और दूसरा होता है H N O three, three is to one के रेशियो में। डक्टाइल का मतलब है जब आप मेटल को बीट करके या फिर उसको इलोंगेट करके उसको आप थिन वायर्स में ड्रॉ कर सकते हो। जैसे कि अगर हम बात करूं गोल्ड, मैलिएबल भी है डक्टाइल भी है, इसका एक ग्राम गोल्ड से, एक ग्राम गोल्ड से रफली दो किलोमीटर तक लंबा तार आप बना सकते हैं। और ये जो हमारे मेटल्स होते हैं ये सोनोरस भी होते हैं। सोनोरस का मतलब क्या होता है कोई बताएगा? और यहाँ पे कॉपर में कॉपर कार्बोनेट की ओर, ये कॉपर कार्बोनेट की रस्टिंग लगती है और इसकी एक और है जिसको बोलते हैं मैलाचाइट। और तुम्हें कॉपर कहाँ पे देखने को मिलेगा इंडिया में? मलजखंड एमपी में, खेतरी माइंस राजस्थान में। ठीक, एंड और कुछ यहाँ पे नहीं, हाँ एल्यूमिनियम की अगर बात करें तो किस ग्रुप से बिलोंग करता है, तो ग्रुप नंबर थर्टीन या फिर थ्री ए, जिसको कि हम किस नाम से जानते हैं, जिसको हम बोलते हैं बोरॉन फैमिली। इसके बाद कौन से आता है, carbon family, then nitrogen family, oxygen family को क्या बोलते हैं, चाल्कोजेंस, फ्लोरीन, जो फ्लोरीन और वो हमारे हैलोजेंस, देन उसके बाद हमारी आती हैं इनर्ट गैसेस। सोनरस का मतलब होता है जहाँ पे टन टनाटन टन टन टारा होता है। टन टनाटन टन टन टारा का मतलब ये होता है कि स्कूल में आपने घंटी देखी होगी, यानी मेटल्स को बीट करने में जब वो साउंड प्रोड्यूस करते हैं, एस से सोनरस, एस से साउंड, उसको बोलते हैं sonority. Which gas is released when water is added to the bleaching powder? कौन सी गैस का एक तरह से निकलती है जब हम ब्लीचिंग पाउडर में वाटर ऐड करते हैं? तो ये ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है? ब्लीचिंग पाउडर होता है जब हम स्लेक्ड लाइम, बुझे हुए चूने का रिएक्शन करवाते हैं, किससे? क्लोरीन से रिएक्शन करवाते हैं, तो हमें मिलता है C A O C L two and निकलती है कोई गैस नहीं बल्कि वाटर। अब ये जो C A O C L two निकला यही है ब्लीचिंग पाउडर, जिसको कि हम और किस नाम से जानते हैं, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड नहीं, हाइपोक्लोराइट, ये होता है हमारा ब्लीचिंग पाउडर। और इसमें जो आपको ऑक्सीजन दिख रहा है, जो क्लोरीन दिख रही है, जो ऑक्सीजन दिख रहा है, इसकी वजह से ये एक बहुत ही पावरफुल, इसके यूजेस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, uses of bleaching, bleaching powder, ठीक है। तो इसका पहला यूज तो ये है कि एक पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पे आपको ऑक्सीजन देखने को मिलेगा, देन आपका क्लोरीन भी अटैच्ड है साथ में, तो क्लोरीन की वजह से ये बहुत ही अच्छा ब्लीचिंग एजेंट के तौर पे काम करता है। ब्लीचिंग एजेंट के तौर पे इसको आपका जब कपड़े धोने के बाद लॉन्ड्री में भी यूज़ किया जाता है, लॉन्ड्री में भी यूज़ किया जाता है, इसको टेक्सटाइल इंडस्ट्री में भी यूज़ किया जाता है, ठीक है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है, पेपर फैक्ट्रीज में यूज़ किया जाता है, ठीक है, पेपर फैक्ट्रीज में इसको यूज़ किया जाता है। तो इसका जो यूज़ होता है वो कई मल्टीपल होता है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लीचिंग एजेंट के तौर पे इसका यूज़ होता है। तो सही आंसर क्या होगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर थर्ड, कि कौन सी गैस, अच्छा यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सी रिलीज होती है, तो क्लोरीन ही आपकी रिलीज होती है। तो यहाँ पे मैं आपको रिएक्शन लिख के बता देता हूँ कि C A O C L two, ठीक है, C A O C L two में इसमें वाटर ऐड करेंगे एच टू ओ, तो क्या मिलेगा, सी ए ओ एच का whole twice plus C L two, ठीक है, यानी कि वही मिल गया हमें जो, मतलब उल्टी रिएक्शन ही तो हुई है। देखिए आप यहाँ पे सी ए सी एल टू में एच टू ओ ऐड किया है, तो एक तरह से उल्टा ही रिएक्शन करवाया है। तो कौन सी गैस रिलीज हुई है, क्लोरीन यहाँ पे यूज़ हुई है, जो कि एक तरह से काफ़ी पावरफुल डिसइंफेक्टेंट एजेंट के तौर भी यूज़ किया जाता है। इसी वजह से ब्लीचिंग पाउडर का आप एक और यूज़ लिख, यूज़ लिख सकते हो, that is to make drinking water, ठीक है, to make drinking water germ free, ठीक है, जर्म फ्री बनाने के लिए भी यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, A 4 kg object is moving horizontally with a speed of 5 meter per second. To increase its speed to 10 meter per second, the amount of net work required to be done on the object is. तो कितना amount of work done की requirement होगी? सर आपका सिर्फ 30 सेकंड चाहिए, I am preparing for SSC sir मुझे ये बता दीजिए कि मैं SSC 2.0 ले लूँ या कोई न्यू बैच आने वाला है। आप 2.0 ले लो विश्वकर्मा, ठीक है, न्यू बैच का मुझे खुद नहीं पता है। बिल्कुल रिवर्सिबल रिएक्शन, ऐप नहीं चल रहा, अच्छा क्या दिक्कत आ रहा है? और भैया आंसर देते रहो सर। हम्म, ठीक है, क्विज अवेलेबल हो जाएंगे दीपांशु, है ना। चलो तो अगर हम बात करें यहाँ पे क्या पूछा गया कि एक 4 किलो का ऑब्जेक्ट है, हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा है, स्पीड उसकी 5 मीटर पर सेकेंड है, अगर उसकी स्पीड हमें 10 मीटर पर सेकेंड में इंक्रीज करना है तो अमाउंट ऑफ वर्क डन कितना होगा? तो अमाउंट ऑफ वर्क डन जो होगा that will be change in kinetic energy, ठीक है, that will be equal to change in kinetic energy, यानी क्या किया गया हुआ कार्य बराबर किसके होगा, आपकी गतिज ऊर्जा में जो तब्दीली हुई है, जो चेंज हुआ है। तो अब यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी में बस हमें चेंज निकाल लेना है। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर, तो चेंज निकालने के लिए final velocity minus initial velocity, because अगर हम यहाँ पे मैं चलो पूरा करके आपको दिखा देता हूँ, काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। तो मान लेते हैं half M V U, M U square आपकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है और जो फाइनल काइनेटिक एनर्जी है वो हाफ एम वी स्क्वायर है। तो चेंज यानी कि चेंज इन काइनेटिक एनर्जी जब हम देखेंगे तो क्या आएगा, half M V square final minus initial, तो यानी कि ये कुछ इस तरह से आपको ये देखने को मिल जाएगा। यानी कि हमें वेलोसिटी के स्क्वायर्स को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। मास कितना दिया हुआ, 4 दिया हुआ है, एंड we square यानी फाइनल वेलोसिटी का स्क्वायर 100 हो जाएगा, एंड you यानी 5 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 25। 100 में 25 घटाएंगे कितना आएगा, 75 आएगा, 75, और इसमें से 2 का मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, 150 जूल आ जाएगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे सही आंसर होगा। तो ये आपको चीज़ पता हो गया आई थिंक कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो उसी में हमें देखने को मिलती है जिसमें कि कोई ना कोई वेलोसिटी होती है, कोई ना कोई वेग होता है। कमेंट में आप बताइए, बताइए कि वेलोसिटी जो होती है वो स्केलर क्वांटिटी होती है फिर वेक्टर क्वांटिटी होती है, जल्दी से बताइए। एंड काइनेटिक एनर्जी क्वेश्चन इस तरह से भी कई बार पूछता है कि अगर हम वेलोसिटी को डबल कर दें तो काइनेटिक एनर्जी में क्या इंपैक्ट पड़ेगा, या फिर अगर हम लीनियर मोमेंटम को, रेखीय संवेग जो होता है, लीनियर जो मोमेंटम होता है, इसको अगर हम डबल कर दें तो काइनेटिक एनर्जी पे यानी गतिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन होगा। तो वेलोसिटी की अगर हम बात करें तो ये एक तरह की वेक्टर यानी कि सदिश राशि होती है, एंड चाहे लीनियर मोमेंटम हो या वेलोसिटी हो, डबल करने में काइनेटिक एनर्जी 4 टाइम्स हो जाएगी, 4 गुना हो जाएगी। क्यों? वेलोसिटी तो आपका समझ में आता है कि भाई 2 टाइम करोगे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है to the square of velocity, तो ये 4 टाइम्स हो जाएगी। अब क्योंकि काइनेटिक एनर्जी का जब मैं फॉर्मूला लिखना जाऊं, इसका रिलेशन बिठाऊं लीनियर मोमेंटम के साथ, तो कुछ इस तरह से इसका लीनियर मोमेंटम का रिलेशन बैठेगा कि मैं ऊपर नीचे एम का मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूंगा तो ऊपर एम वी का होल स्क्वायर अपॉन एम, यानी एम वी क्या होता है, लीनियर मोमेंटम का रेखीय संवेग का फॉर्मूला होता है जिसको पी से रिप्रेजेंट करते हैं, मास इंटू वेलोसिटी। तो ये P square upon two M हो जाएगा इसका रिलेशन। तो यानी आप लीनियर मोमेंटम को डबल करेंगे तो काइनेटिक एनर्जी भी फोर टाइम्स हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, और ये बताइए कि काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी यानी कि गतिज और स्थितिज ऊर्जा के जोड़ को यानी सम को क्या बोलते हैं, कौन सी energy? SI unit of resistance यानी प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या है, जूल, कूलॉम्ब, ओम या फिर न्यूटन। अनुपम, राहुल सबका सही है भाई, लाइक वाइक भी कर दिया करो, है ना, मन हो तो, बाकी कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। धीरज सही है, हाँ, नरोत्तम वेक्टर होगा। चलो, तो अगर हम बात करें रेजिस्टेंस की एसआई यूनिट क्या है, तो रेजिस्टेंस की एसआई यूनिट है ओम। जूल की इसकी एसआई यूनिट है, ये है आपकी एनर्जी की यानी ऊर्जा की एंड वर्क डन की। कूलॉम की अगर बात करें तो किसकी है, ये आपकी चार्ज जिसको कि हम आवेश के नाम से जानते हैं। ओम आपकी रेजिस्टेंस की है। अच्छा कमेंट बताइए कि मो किसकी है, मो या फिर ओम इनवर्स, ये किसकी यूनिट है? न्यूटन आप जानते हैं फोर्स की एसआई यूनिट है। फोर्स की सीजीएस यूनिट क्या होती है, सीजीएस तो ये डाइन होती है। एक डाइन में कितने न्यूटन होते हैं जरा बताओ। तो ये अगर हम बात करें मो या फिर ओम इनवर्स, ये यूनिट होती है कंडक्टेंस की, जिसको कि हम सीमेंस के नाम से भी जानते हैं, जिसको कि हम सीमेंस के नाम से भी जानते हैं। एंड ये बताइए कि जो रेजिस्टिविटी होती है, रेजिस्टिविटी यानी कि प्रतिरोधकता या फिर इसको स्पेसिफिक रेजिस्टेंस यानी विशिष्ट प्रतिरोध भी बोल देते हैं हिंदी में, जिसको कि रो से रिप्रेजेंट करते हैं, इसकी यूनिट क्या होती है? तो इसका फॉर्मूला होता है R is equal to rho L upon A. इसे डिराइव कर सकते हैं, बाकी तो आपको तो याद रटा हुआ होना चाहिए कि ओम मीटर होती है। ये रिलेशन नहीं होगा तो हम बाद में देख लेंगे जब रेजिस्टेंस का हम रिलेशन देखेंगे लेंथ और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन के साथ। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही आंसर होगा। और इसको बोलेंगे हम मैकेनिकल एनर्जी यानी कि यांत्रिक ऊर्जा। क्या बोलेंगे? यांत्रिक ऊर्जा। और ये बताइए कौन सा हमारी डिवाइस होती है जो मैकेनिकल एनर्जी को, यांत्रिक को विद्युत ऊर्जा में बदलती है, यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलती है। अगला क्वेश्चन है eleventh, the reflector of a search light is a. Search light का जो परावर्तक होता है वो क्या होता है? प्लेन मिरर होता है, कॉन्केव यानी अवतल होता है, सिलेंड्रिकल होता है, फिर कॉन्वेक्स होता है सर्च लाइट में। तो देखिए हमारे तीन टाइप, दो टाइप के मिरर होते हैं। मिरर जो होते हैं उनको हम दो कैटेगरी में क्लासीफाई कर सकते हैं। एक तो प्लेन मिरर यानी कि समतल दर्पण, और दूसरे हमारे स्फेरिकल मिरर, स्फेरिकल मिरर यानी कि गोलार्ध जिसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये प्लेन और स्फेरिकल मिरर होते हैं। प्लेन तो एकदम प्लेन होता है, इसकी खा, खासियत क्या होती है कि इसकी जो फोकल लेंथ होती है वो इन्फिनिटी होती है। इमेज और ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस एकदम बराबर से बनती है मिरर के। इसमें जो इमेज बनती है, क्योंकि मिरर के पीछे बनती है तो वो वर्चुअल होगी यानी आभासी होगी, और हमें पता है जो भी इमेज वर्चुअल होती है वो इरेक्ट यानी कि सीधी तो होगी ही होगी। ये लेटरली इन्वर्टेड होती है। लेटरली इन्वर्टेड का मतलब दायां का बायां, बायां का दायां हो जाती है, लेटरल इन्वर्जन इसको बोलते हैं, तो लेटरली इन्वर्टेड होती है आपकी। स्फेरिकल मिरर दो तरह के होते हैं, एक होता है कॉन्केव और दूसरा होता है कॉन्वेक्स, अवतल और उत्तल, कॉन्केव एंड कॉन्वेक्स। कॉन्केव का मतलब ये होता है जिसका जो रिफ्लेक्टिंग साइड है दैट इज कर्व्ड इनवर्ड्स, यानी कि दो साइड होती हैं, एक साइड पॉलिश होती है और दूसरी साइड रिफ्लेक्शन होता है दूसरी साइड से। तो जिसका रिफ्लेक्टिंग साइड, ये रिफ्लेक्टिंग साइड है इसमें कॉन्केव में, अवतल में, और जो उत्तल होता है उसमें रिफ्लेक्टिंग जो सरफेस होती है that is curved outwards, curved outwards होती है रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ये आपको पता होना चाहिए। एंड हमेशा ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि जो कॉन्केव चाहे मिरर हो चाहे लेंस हो, फोकल लेंथ इनकी नेगेटिव ही रहती है। कॉन्वेक्स लेंस हो चाहे मिरर हो, फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव रहती है। ऐसे याद कर लो, गुफा के अंदर, केव के अंदर एकदम सब नेगेटिव नेगेटिव ही होता है, ठीक। और यहाँ पे अब इसके अगर यूजेस की बात कर लें तो यूजेस में हमें पता होना चाहिए कि जो कॉन्केव मिरर होता है ये आपका कॉन्केव मिरर कॉन्वर्जिंग मिरर के तौर पे बिहेव करता है। और तो फिर कहाँ कहाँ पे यूज़ होगा, तो ये वहाँ पे यूज़ होगा जहाँ हमें छोटी चीज़ को बड़ा करके देखना हो। जैसे कि जब हम डेंटिस्ट के पास जाते हैं तो उसको दांतों के अंदर कोई कीड़ा है तो वो हमें छोटा से बड़ा देखना है। शेविंग मिरर, जब हम शेविंग करते हैं तो भाई एकदम डिटेल में जाते हैं, चाहे भले पढ़ते हुए ना जाते हो या फिर और कुछ करते हुए ना जाते हो, लेकिन शेविंग करते हुए तो ज़रूर जाते हैं कि भाई कहीं कमी ना रह जाए, कहीं बाल एक भी बड़ा ना निकल आए। शेविंग मिरर हो गया आपका। सोलर ब्लास्ट फर्नेस हो गया आपका, सोलर फर्नेस इसमें यूज़ होगा। ये जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है क्या सर्च लाइट वाला, यहाँ पे भी यूज़ होगा, ये रिफ्लेक्टर इन सर्च लाइट में भी यूज़ होगा। एंड हेड लाइट में भी यूज़ होता है ये, ठीक है, हेड लाइट में भी यूज़ होता है ये। वहीं बात कर लें अगर कॉन्वेक्स मिरर की, यानी कि ये क्या करता है, ये एक तरह का डाइवर्जिंग मिरर है। तो ये आपको बड़ी बहुत सारा फील्ड ऑफ व्यू को बहुत ही छोटे से मिरर में अगर आपको देखना हो, जैसे सिक्योरिटी पर्पज से जो मिरर यूज़ किया जाता है, ठीक है, सिक्योरिटी पर्पज से, या फिर अगर बात करें और कहाँ पे यूज़ होगा ये, और कहाँ यार क्या होगा, सिक्योरिटी पर्पज से यूज़ होगा, और कहाँ पे आपका ये रियर व्यू के तौर पे यूज़ होगा, यानी कि गाड़ी में पीछे देखने के लिए यूज़ होगा ये, ठीक है। टेलीस्कोप में भी आपका यही यूज़ होता है, ठीक है, टेलीस्कोप में भी आपका यही यूज़ होता है। तो सही आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक। अगला सवाल क्या है आपका, अगला सवाल है, और अच्छा एक चलो और यूनिट आपसे पूछ लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे पेज खाली नहीं छोड़ते हैं <laughs> ठीक है। यूनिट अभी पिछला क्वेश्चन था ना, तो फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति की यूनिट बता दो आप जल्दी से कमेंट में, फ्रीक्वेंसी की क्या यूनिट होगी, एंड पावर ऑफ लेंस, जो लेंस की क्षमता होती है उसकी क्या यूनिट होती है, बताइए। Fill in the blank with the most appropriate option. Plants that do not have a well differentiated plant body belong to which group? Pteridophyta, Phanerogams, Thallophyta या फिर ब्रायोफाइटा। तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी अगर बात करें हर्ट्ज भी होती है, सेकंड इनवर्स भी होती है, पावर ऑफ लेंस की यूनिट होती है डायोप्टर। इसका फॉर्मूला क्या होता है? इसका फॉर्मूला होता है वन अपॉन फोकल लेंथ।
चलिए अब यहाँ पे बात हो रही है प्लांट किंगडम की। अब हमें पता है कि जो वाइट टेकर साहब थे उन्होंने क्या किया था, वाइट टेकर ने पूरे लिविंग वर्ल्ड को पांच कैटेगरीज में बांट दिया था 1969 में। एक को बोला था मोनेरा, दूसरे को बोला था प्रोतीस्ता, तीसरे को बोला था फंजाई, चौथे को बोला था प्लांटे और पांचवें को बोला था एनिमेलिया, ठीक है, एनिमेलिया। तो अब यहाँ पे हम प्लांटे पे फोकस करने वाले हैं, प्लांट किंगडम पे, प्लांट जगत, पादप जगत। तो पादप जगत में सबसे पहले तो हमें क्या देखने को मिलता है, अगर कोई इस तरह से इमेजिन करो कि भाई तुम्हारे पास कोई प्लांट आया, तुमने उससे पूछा तुम्हारे पास वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी है कि नहीं है, यानी कि तुम्हारे जैसे कि तुम्हारे हाथ है, तुम्हारे पैर हैं, ऐसे प्लांट में क्या होते हैं, जाइलम, फ्लोएम, सब मतलब रूट होती हैं, शूट होती हैं, सब स्टेम दिखता है ना अलग अलग से, तो उस जिसमें नहीं होता है, पता ही नहीं चलता कहाँ क्या है, तो उसको बोलते हैं थैलोफाइटा। याद कैसे रखेंगे, थैली में सारी चीज़ फैली हुई है, थैली में फैली हुई है, थैलोफाइटा थैली, ठीक है। इसके एग्जाम्पल की बात करें, उल्वा, चारा, भैंसों वाला, <laughs> ठीक है, उल्वा, चारा, स्पाइरोगैरा, जो कि एक तरह का क्या है, ग्रीन एल्गे है ये हमारा, ठीक। अगर है वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी तो हम पूछेंगे कि तुम में वस्कुलर टिश्यूज हैं, जाइलम फ्लोएम ढंग के हैं कि नहीं, या नहीं है। नहीं है तो ब्रायोफाइटा, नहीं है तो ब्रायोफाइटा। अब इसके एग्जाम्पल कैसे याद किया था हम लोगों ने, बी एम डब्ल्यू, बी से ब्रायोफाइटा और एम से मॉजेस, मर्चेंटिया, ये इसके क्या है एग्जाम्पल है। मॉजेस को ही फ्यूनेरिया के नाम से भी जानते हैं। अगर वस्कुलर टिश्यूज हैं देन हम पूछेंगे तुम सीड प्रोड्यूस करते हो कि नहीं करते हो, नहीं करते हो तो तुम टेरिडोफाइटा कहलाओगे, कहला और हैं प्रोड्यूस करते हो तो फैनरोगैम कहलाओगे। टेरिडोफाइटा, इनमें हिडन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, हिडन होते हैं रिप्रोडक्टिव जो ऑर्गन्स होते हैं, छुपा के रखते हैं। एंड टेरिडोफाइटा को इसीलिए हम क्रिप्टोगैम्स के नाम से जानते हैं। जैसे क्रिप्टो करेंसी छुप छुप के चलती है, वैसे क्रिप्टोगैम्स इनको बोलते हैं। टेरिडोफाइटा में अगर बात करूं एग्जाम्पल फर्न्स हो जाएंगे, हॉर्स टेल हो जाएंगे, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं। फर्न्स की कैटेगरी में ही आता है एक जीनस तुम्हारा, इसको बोलते हैं ये ओका का मर्चेंटिया, और वो एकदम से यार दिमाग से निकल रहा है, क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं फर्न्स में एक मैंने आपको बताया था एम से, ये मर्चेंटिया होता है, मर्सीलिया, ठीक है, मर्सीलिया बोलते हैं उसको, राइट। और जिसमें फैनोरोगैम्स, फैनोरोगैम्स को दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, एक तो वो जो उनमें खुला सीड होती है, हमने पढ़ा था बुल्ला रखता है खुला, ठीक है। तो ये जिम लोग जो जाते हैं, जो लोग जिम जाते हैं वो नेकेड रहते हैं, है ना, जिम बॉडी दिखाने होती है। कमेंट बताइए, करंट अफेयर में पढ़े थे हम लोग कि कौन सा देश का पहला जिम्नोस्पर्म गार्डन कहाँ पे खुला है। तो जिम्नोस्पर्म की अगर हम एग्जाम्पल की बात करेंगे तो इसमें हमारे भाई जिम में कौन जाता है, जिम में देवदास जाता है, बहुत पीता है वहाँ पे बैठ के, इन सबको हम कॉनिफर्स बोलते हैं। तो कॉनिफर्स यानी जो कोन शेप के प्लांट होते हैं, देवदार, पाइंस, जो कि आपको हाई ऑल्टीट्यूड एरियाज में देखने को मिलेंगे, हिमाचल चले जाओ, उत्तराखंड चले जाओ, वहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये खुले मतलब इनमें नेकेड सीड होती हैं। और अगर जिम्नोस्पर्म पार्क की बात करें तो ये उत्तराखंड में खुला है पहला, और जिनमें हिडन होता है, हिडन होता है, ठीक है, तो नेकेड है, हिडन होता है, उनको एंजियोस्पर्म बोलते हैं। एंजियोस्पर्म को फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, जिनमें एक सीड कॉटिलेडॉन प्रोड्यूस होता है मोनोकॉट, जिनमें दो उनको डाइकॉट के नाम से जानते हैं, ठीक। चलिए, तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? Do not have well defined plant body, यानी थैली में सारी चीज़ फैली हुई है, ऑप्शन नंबर थर्ड। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये है, डैश इज, और यहाँ कुछ क्वेश्चन पूछे थे क्या? नहीं। तो अगला क्वेश्चन है ये, dash is not an endocrine gland in humans, यानी ह्यूमंस में इसमें से कौन सा एंडोक्राइन ग्लैंड अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। लैंग्वेज हिंदी रखो, ठीक है भाई, अगर इसमें भी प्रॉब्लम आ रहा है तो मैं हिंदी में ही रखूँगा, कोशिश करूँगा आगे से। अच्छा, बिहार बोर्ड से, ओके ओके ओके, ठीक ठीक, कोशिश करेंगे, है ना। चलो भाई, तो इनमें से अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी नहीं है पूछ रहा है। तो देखो दो तरह के ग्लैंड्स होते हैं, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, दो तरह की ग्रंथियाँ होती हैं, दो तरह के ग्लैंड्स होते हैं, एक को बोलते हैं एंडोक्राइन और दूसरे को क्या बोलते हैं एक्सोक्राइन, यानी अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी। जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं ये हार्मोन्स को प्रोड्यूस करते हैं। हार्मोन्स को प्रोड्यूस करने के लिए ये किसी डक्ट का यूज़ नहीं करते हैं, सीधे खून में फेंक के मारते हैं ये ब्लड में। और एक्सोक्राइन क्या रिलीज़ करते हैं? एंजाइम रिलीज़ करते हैं। ये एंजाइम रिलीज़ करने के लिए डक्ट का यूज़ करते हैं। तो इसीलिए इन लोगों को, अंतःस्रावी वालों को डक्टलेस ग्लैंड बोल दिया जाता है। डक्टलेस क्यों? क्योंकि उनको डक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एक्सोक्राइन वालों को पड़ती है डक्ट की ज़रूरत, इसलिए। एंडोक्राइन ग्लैंड के एग्जाम्पल हैं आपके एड्रिनल भी, पिट्यूटरी भी, पीनियल भी। बट लिवर जो है ये कोई हार्मोन रिलीज करता है नहीं, हमने पढ़ा था अभी, बाइल जूस फेंक के मारता है। बाइल जूस एक एंजाइम है, हार्मोन तो नहीं है ना, हार्मोन नहीं है ना। जैसे पैनक्रियास, पैनक्रियास तुम्हारा क्या है, एंडोक्राइन क्या एक्सोक्राइन, बताओ कमेंट में। एड्रेनलिन जो ग्लैंड है कौन सा हार्मोन रिलीज करता है? एड्रेनलिन हार्मोन। इसको किस नाम से जानते हैं बताइए? पिट्यूटरी ग्लैंड ये रिलीज करता है ग्रोथ हार्मोन को, जिससे आपकी ग्रोथ होती है, ग्रोथ हार्मोन। अगर बहुत ज़्यादा निकल आया तो आपका बहुत ज़्यादा एकदम ग्रो, मतलब जैसे द ग्रेट खली टाइप लोग हैं, बहुत ज़्यादा उनकी वो हो गई ग्रोथ, ठीक है। पीनियल ग्लैंड की अगर बात करें तो इससे आपका जो हार्मोन रिलीज होता है उसको बोलते हैं मेलाटोनिन। ये आपका स्लीप साइकिल को रेगुलेट करने का काम करता है, स्लीप साइकिल को। एड्रेनलिन एड्रेनलिन हार्मोन को बोलते हैं फ्लाइट और फाइट हार्मोन, यानी कि लड़ो या मरो हार्मोन इसको जानते हैं, फ्लाइट और फाइट हार्मोन, लड़ो या मरो हार्मोन बोलते हैं। पैनक्रियाज जो हैं ये एंडो भी हैं और एक्सो भी हैं, मिक्स्ड है ग्लैंड है ये। कैसे? एक्सोक्राइन ग्लैंड तो समझ आता है, पैनक्रियाटिक जूस पढ़े थे उसमें लाइपेस और ट्रिप्सिन निकला था। एंडोक्राइन इसलिए है बिकॉज ये हार्मोन भी रिलीज करते हैं, उसका नाम है जैसे इंसुलिन। ये क्या करता है, ब्लड में शुगर लेवल को रेगुलेट करता है। जब ज़्यादा शुगर हो जाती है तो उसको धीरे धीरे ग्लाइकोजन में तब्दील कर देता है, उसको कम कर देता है शुगर को। और अगर कम हो जाती है तो हमारे ग्लूकागॉन होता है, वो तब्दील कर देता है अगेन शुगर बैक में, ठीक है। लेकिन ये क्योंकि हार्मोन है एक तरह का इंसुलिन, जो कि beta cells of islet of Langerhans होता है उसमें, पैनक्रियाज में, यकृत में, जो कि सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड है, beta cells of islet of Langerhans होती हैं, वो रिलीज करती हैं इस इंसुलिन को। कमेंट में बताइए कि ये हमने पढ़ लिया कि लार्जेस्ट ग्लैंड पीछे देखे थे, आ, लिवर होता है, जिसकी स्टडी को हिपैटोलॉजी बोलते हैं। ब्लड के स्टडी को हिमैटो और लीवर के हिपैटोलॉजी बोलते हैं। और हिपैटोलॉजी तुम्हारा कौन सी डिजीज़ में इफेक्ट हो जाता है, जरा कमेंट बताओ। वो होती है हमारी कौन सी डिजीज़, कौन सी डिजीज़ होती है जरा बताओ, जिसमें कि ये, ये हमारा लीवर इफेक्ट होता है। That is your hepatitis. Hepatitis में क्या होता है, लिवर आपका इफेक्ट हो जाता है, ठीक। अब यहाँ पे अगर हम बात करें जो लिवर होता है, अभी मैंने बताया था क्यूफर सेल से बना हुआ है, तो लार्जेस्ट ग्लैंड है, बट ये एक्सोक्राइन है। लेकिन अगर मैं पूछ लूँ लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड कौन सा होता है, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है, तो आपका उत्तर क्या होगा? The number of neutrons in an atom is equal to, एक परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होती है? तो यहाँ पे एंडोक्राइन अगर लार्जेस्ट बात करूँ मैं, तो ये हो जाता है आपका थायराइड ग्लैंड, जो कि आपके गले में मौजूद होता है, जो बटरफ्लाई शेप का होता है। किस शेप का होता है? बटरफ्लाई शेप का, और ये रिलीज करता है थायरॉक्सिन हार्मोन को, ठीक है, थायरॉक्सिन हार्मोन को रिलीज करता है, ठीक। और कुछ क्वेश्चन, और ये जो पीनियल ग्लैंड होता है आपके मटर के दाने के शेप का होता है, नहीं पी शेप का होता है ये, ठीक है, दाने के शेप का। और जो एड्रेनलिन ग्लैंड होता है वो किडनी के ऊपर इस तरह से कैप साइज स्ट्रक्चर में लगा होता है दोनों किडनीज में एड्रेनलिन ग्लैंड, ठीक। आगे बढ़ते हैं, the number of neutrons in an atom is equal to the number of neutron किसके बराबर होता है? तो कोई भी मान लो एलिमेंट ई है ये, ठीक है, उसका एटॉमिक नंबर हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं और एटॉमिक मास ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ये चीज़ तुम्हें पता होनी चाहिए। ये बराबर होता है number of electron which are the negatively charged part sub atomic particles, और ये बराबर होता है number of proton which are the positively charged sub atomic particle. अब ये हमारे तीन तरह के सब एटॉमिक पार्टिकल होते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी किसने करी थी? ईंट पर नाच, है ना, ईंट पर नाच। तो जे जे थॉम्सन ने, रदरफोर्ड ने और चैडविक ने। रदरफोर्ड ऑप्शन में नहीं होगा तो क्या होगा? गोल्डबर्ग नहीं, <laughs> गोल्डस्टीन होगा, ठीक है, गोल्डस्टीन, ठीक। तो ये डिस्कवरी हो गई। तो न्यूट्रॉन क्या है? इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन तो एटॉमिक नंबर के बराबर है, जैसे फॉर एग्जांपल कार्बन है, छः इसमें एटॉमिक नंबर होता है और बारह एटॉमिक मास होता है, तो इसमें छः ही इलेक्ट्रॉन्स होंगे और छः ही प्रोटॉन्स होंगे, और जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होते हैं वो निकालने के लिए आपको एटॉमिक मास से एटॉमिक नंबर को घटाना होता है, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन निकल आते हैं। जैसे यहाँ पे नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितना निकलेगा, छः निकलेगा। जो हमारा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है वो सेंटर ऑफ एटम में, जो कि न्यूक्लियस होता है, केंद्रक, उसमें ये सेंटर में एकदम मौजूद होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। और इसी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की वजह से ही एक एलिम एक एटम का मास बनता है, मास ए, जो ए है, ठीक है। तो आप इसको बोल सकते हैं कि ये प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन के बराबर होता है, ये प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन के बराबर होता है। और जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो इस तरह की जो आपके ऑर्बिट्स हैं, पाथ हैं, ये जो इस इसमें आपके इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं ऑर्बिट्स में, जिनको हम शेल के नाम से भी जानते हैं, ठीक। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, number of neutron is equal to mass number minus atomic number, option number first. अच्छा ये बताइए कि elements with same atomic number but different atomic mass, यानी जिनका एटॉमिक नंबर परमाणु संख्या तो समान है लेकिन परमाणु भार अलग है, उनको हम किस नाम से जानते हैं? Asexual reproduction differs from sexual reproduction in that in asexual reproduction, तो कैसे दोनों में डिफरेंस क्या है आपका सेक्सुअल और एसेक्सुअल में? हम्म संतोष बिल्कुल सही है, मोजल neutron is discovered by Rutherford by alpha scattering performance. ये कब पर, पर ये कब परफॉर्मेंस दी भैया प्रिंस? ये रदरफोर्ड ने कब परफॉर्मेंस दे दी भाई? हैं, उन्होंने डिस्कवरी डिस्कवर किया था कि भाई जो सेंटर में आपको प्रोटॉन देखने को मिलेगा, रदरफोर्ड जी ने बोला था, ठीक है। और उन्होंने ही ये बताया था कि किस तरह से हमारा जो मास होता है किसी एटम का, जो एटम का, वो सेंटर में रिसाइड करता है। आइसोटोप बोलते हैं, समस्थानिक बोलते हैं, बिल्कुल सही बात है। हम्म एस एस सी जे के लिए कौन सा बैच फॉलो करें? S S C G K two point O Varsha ji. हम्म पवन शाक्या प्रसाद सबका सही है। चलिए, तो अगर हम बात करें ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अब दोनों में डिफरेंस क्या होता है? सेक्सुअल में क्या होता है? सेक्सुअल में एक मेल होता है, एक फीमेल होता है। मेल सेक्स सेल्स मिलती हैं, जैसे कि अगर हम ह्यूमंस में बात करें तो स्पर्म होती हैं, ठीक है, मेल सेक्स सेल्स। और फीमेल सेक्स सेल्स अगर हम ह्यूमंस में बात करें तो जैसे कि ओवा होता है, ठीक है, ओवम। ये दोनों मिलता है तो गैमीट का फॉर्मेशन, फ्यूजन होता है तो गैमीट का फॉर्मेशन होता है, एम्ब्रियो बनता है, भ्रूण जिसको बोलते हैं, देन बेबी चाइल्ड का बर्थ होता है, ठीक है। तो यानी कि ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करने के लिए दो लोग लग रहे हैं, मेल पार्ट और फीमेल पार्ट। यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो डीएनए दो डिफरेंट इंडिविजुअल्स का कंबाइन हो रहा है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सिर्फ एक ही बंदा होगा और उसी से ही ऑफस्प्रिंग बन जाएगा, यानी कि यहाँ पे दो डीएनए नहीं कंबाइन हो रहे हैं टू फॉर्म दी इंडिविजुअल, एक ही डीएनए है। यानी कि देखिए आपको पता है कि जैसे कि आपका हाइट, आपका कलर, हो सकता है कि आपका कलर मम्मी पे गया हो, आपकी हाइट पापा पे गई हो, आपकी नाक मम्मी पे गई हो, आपके उंगलियां आपके पापा पे गई हों, होता है बिल्कुल। जैसे आपकी उंगलियां अगर मैं मान लो कुछ, मान लो कि उंगलियां आपकी थोड़ी सी चपटी टाइप है ना, जो नाखून है, तो वो अगर आपके फादर या मदर के हैं तो आपके भी इस तरह से होंगे, तो मतलब इस तरह से आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो वेरिएशन अगर मैं बोलूँ कि पूरा पापा से ही है वो भी नहीं होगा, पूरा मम्मी से वो भी नहीं होगा, ठीक है, थोड़ा थोड़ा होगा, यानी थोड़ा सा एक हम बोल सकते हैं कि जेनेटिकली थोड़ा सा कम आइडेंटिकल आप हो गए, सिर्फ मम्मी से सिर्फ पापा से, दोनों लोग। यहाँ पे क्योंकि सिर्फ एक ही से रिप्रोड्यूस हो रहा है तो ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी जेनेटिकल आइडेंटिटी। तो ये क्या होगा, the new organisms are genetically identical to the parent. Asexual reproduction में ज़्यादा आइडेंटिकल होते हैं बिकॉज यहाँ पे सिर्फ एक ही डीएनए हो जा रहा है, ठीक है। और ज़रा बताइए कि डीएनए का मॉलिक्यूल की डिस्कवरी किसने करी थी, who discovered the molecule of dis DN DNA. और अभी भारत का पहला डीएनए, नॉर्थ इंडिया का पहला ह्यूमन डीएनए बैंक कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है। तो टाइप ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आपका होता है फिजन, ठीक है, fragmentation, budding, regeneration, spore formation, vegetative propagation. अभी यहाँ पे मैं डीप पे आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ कि क्या क्या होता है, मतलब जैसे फिजन दो तरह का होता है, बाइनरी, मल्टीपल, बाइनरी अमीबा में होता है, मल्टीपल प्लाज्मोडियम में होता है, बडिंग हाइड्रा में होता है, ईस्ट में होता है, रीजनरेशन प्लेनेरिया में होता है, स्पोर फॉर्मेशन ब्रेड में, ब्रेड मोल्ड राइजोपस में होता है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन ब्रायोफाइलम एक पत्ती होती है, ब्रायोफाइलम में इस तरह से देखने को मिलता है, ठीक है, फ्रेगमेंटेशन स्पाइरोगैरा में होता है। लेकिन अभी उतना डीप में नहीं जा रहे, नहीं तो आप लोगों को फिर बोरिंग लगने लगेगी क्लास, ठीक है, तो बाद में देख लेंगे। डीएनए मॉलिक्यूल की अगर बात करें तो फ्रेडरिक मिशर, ठीक है, फ्रेडरिक मिशर ने इसके मॉलिक्यूल की डिस्कवरी की थी। जो डबल हेलिकल द्विकुंडली संरचना है उसकी खोज वॉटसन एंड, एंड क्रिक ने करी थी, ठीक है। और डीएनए बैंक पहला आईआईटी बीएचयू में, ठीक है, आईआईटी बीएचयू में ओपन हुआ है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। How many atoms are present in NH four का whole twice sulph S O four molecule, यानी कि कितने इसमें परमाणु मौजूद होते हैं इस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल में, जल्दी से बताइए कितने होंगे, गिन के जल्दी से, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है यानी, और वही उसकी एटॉमिसिटी भी हो जाएगी। चलिए तो यहाँ पे अगर हम बात करें, देखो ये नाइट्रोजन है ना, नाइट्रोजन एक है, हाइड्रोजन चार है, इंटू टू ये लगा हुआ है ना, प्लस सल्फर एक है, ऑक्सीजन चार है, चार एक पाँच, पाँच दूनी दस, एक ग्यारह, चार पंद्रह, ऑप्शन नंबर ए। तो ये इसकी हो जाएगी एटॉमिसिटी, परमाणुता जिसको बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। परमाणुता जैसे ऑक्सीजन है ओ टू है तो इसकी दो परमाणुता होगी, ओजोन है तो परमाणुता इसकी तीन होगी, ठीक है, एच टू है वाटर है तो इसकी जरा बताइए एटॉमिसिटी कितनी हो जाएगी परमाणुता। सिक्स सेवनटीन क्वेश्चन है, momentum is measured in is as a product of. तो अभी हमने देखा था अभी मोमेंटम या संवेग किसका गुणनफल होता है, तो मोमेंटम होता है आपका मास इंटू वेलोसिटी, द्रव्यमान गुणित वेग, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी हो जाएगी, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, तो इसकी एटॉमिसिटी तीन हो जाएगी आपकी, ठीक है।
चलिए, और मास और एक्सेलरेशन का प्रोडक्ट क्या होता है? ये होता है हमारा बल यानी कि फोर्स। न्यूटन का सेकेंड लॉ याद करो, मास इंटू एक्सेलरेशन। ठीक, आगे बढ़ते हैं। और अच्छा ये बताओ, फोर्स और वेलोसिटी का, फोर्स यानी बल का और वेलोसिटी का प्रोडक्ट यानी वेग का जो प्रोडक्ट होगा उसको क्या बोल, क्या बोलेंगे? In Mendeleev's periodic table the properties of the element are considered as a periodic function of their. तो किसका पीरियोडिक फंक्शन होते हैं? Atomic number, mass, ionization enthalpy of atomic size. Pawan Shakya, MPPSC prelims, Rahul, Sharad, Prashant, Vidyabhushan ji, सबका सही है। चलिए, तो यहाँ पे हम पहले इसको देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने क्वेश्चन पूछा था फोर्स एंड वेलोसिटी का प्रोडक्ट, ये इसको बोलते हैं पावर यानी शक्ति, जिसकी एसआई यूनिट क्या होती है? वॉट होती है। और एक वॉट में जरा कमेंट बताइए कितने, अम, एक हॉर्स पावर में, वॉट तो एसआई यूनिट होती ही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। मैं पूछ रहा हूँ आपसे कि एक हॉर्स पावर में कितने किलो वॉट होते हैं, ये आपको बताना है। चलिए, तो मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल अब हमने पढ़ा था, क्या मैंने आपको पढ़ाया था पीरियोडिक जो क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट है, फिर पीरियोडिक टेबल है हमारी, वो किस तरह से डेवलप हुई। पहले आए आपके डॉबरनर साहब 1817 में, देन आए हमारे मॉजले साहब 1865 में, और लॉ ऑफ ऑक्टेव, इन्होंने लॉ ऑफ ट्रायड, इन्होंने लॉ ऑफ ऑक्टेव दिया। इसके बाद जो मेन काम किया था ये थे हमारे रशिया के मेंडलीव जी। 1865 में इन्होंने अपनी पीरियोडिक टेबल दी थी, और क्योंकि इन्होंने जो पीरियोडिक टेबल दी थी वो हमारा एक मेन बेस बना था पीरियोडिक टेबल का, तो इसीलिए इनको फादर ऑफ पीरियोडिक टेबल के नाम से, father of modern periodic table के नाम से भी जानते हैं। अब इनके कुछ डिफेक्ट्स थे पीरियोडिक टेबल में। एक तो हाइड्रोजन को फिक्स पोजीशन बेचारे को नहीं दे रहे थे, घूमता फिरता इधर उधर भटक रहा था बेचारा। दूसरा था कि इनके अनुसार जो केमिकल, जो प्रॉपर्टीज़ हैं एलिमेंट की, that word considered a function of, यानी कि किसी की केमिकल प्रॉपर्टीज उसके एटॉमिक मास पे डिपेंड करती हैं। ये डॉबरनायर ने भी बोला, मॉजले ने बोला और मेंडलीव ने भी बोला। बाद में आए तुम्हारे कौन, हेनरी मॉजले, जिन जिन्होंने अभी जो हम पीरियोडिक टेबल यूज़ करते हैं जिसमें टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं, 118। तब इन्होंने हाइड्रोजन को फिक्स पोजीशन दी, यानी कि जो मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में जो डिफेक्ट्स थे, जो विकार थे, उनको ठीक किया। और चलिए ये बताओ मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में कितने एलिमेंट थे और मेंडलीव के नाम पे एक एलिमेंट है मेंडलीवियम, उसका एटॉमिक नंबर परमाणु संख्या कितनी है। ठीक, तो इनकी जो पीरियोडिक टेबल बेस्ड है या फिर जो करंट है वो एटॉमिक नंबर पे बेस्ड है, और वो सही है क्योंकि तब तक रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट भी नहीं हुआ था जिससे सारी चीज़ें क्लैरिटी डेवलप हो मेंडलीव के टाइम पे, इसलिए भी हो। ठीक है, अच्छा, आयोनाइजेशन एंथैल्पी ग्रुप में डाउन द ग्रुप जाने में, ऊपर से नीचे जाने में बढ़ती या घटती है, एटॉमिक साइज बढ़ता या घटता ही, ट्रेंड इन पीरियोडिक टेबल हम पढ़ते हैं इसको। तो यहाँ पे बात करें मेंडलीव के टाइम पे 63 एलिमेंट नोन थे, और मेंडलीवियम की अगर बात करें <clears throat> तो ये है आपका 101, एक सौ एक, वन ज़ीरो वन। और आयोनाइजेशन एंथैल्पी घटती है, डिक्रीज होती है, एटॉमिक साइज इंक्रीज होता है डाउन द ग्रुप में। और जो चीज़ ऊपर से नीचे में बढ़ती है आवर्त सारणी में, वो लेफ्ट साइड में घटती है। जरा बताइए पीरियोडिक टेबल में कितने ग्रुप्स हैं और कितने पीरियड्स हैं, जल्दी से कमेंट में बताइए। अगला क्वेश्चन है, which of the following is present in red ants, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल लाल चींटियों में उपस्थित होता है? मैलिक, ऑक्सैलिक, फॉर्मिक या फिर टैनिक एसिड। तो अगर बात करें ग्रुप्स तो हैं आपके अट्ठारह और पीरियड्स हैं आपके आवर्त हैं आपके सात, समूह अठारह और आवर्त हैं आपके सात। अब यहाँ पर लाल चींटी में कौन सा होता है? मैलिक एसिड की अगर बात करें, आपको एप्पल में देखने को मिलेगा। देखो जो एसिड भी होते हैं ना वो दो टाइप के होते हैं आपके, एक तो होते हैं आपके इनऑर्गेनिक और दूसरे होते हैं ऑर्गेनिक। इनऑर्गेनिक को ही हम मिनरल एसिड्स के नाम से जानते हैं, जैसे कि H two S O four, ठीक है, आपका H two S O four के अलावा एच एन ओ थ्री हो गया। ये सारे जितने भी एसिड होते हैं ये इनऑर्गेनिक होते हैं क्योंकि मिनरल से मिलते हैं, इनऑर्गेनिक चीज़ों से मिलते हैं। और जो ऑर्गेनिक चीज़ों से मिलते हैं उनको ऑर्गेनिक एसिड बोलते हैं। भाई जो मिनरल एसिड होते हैं इनऑर्गेनिक, ये ध्यान रखना ये हाईली सॉल्यूबल होते हैं वाटर में, वाटर में तो घुल जाते हैं लेकिन ऑर्गेनिक जो सॉल्वेंट होते हैं उनमें नहीं घुलते हैं ये लोग, ठीक है। और ये जरा बताओ जो H two S O four होता है इसको और किस नाम से जानते हैं सल्फ्यूरिक एसिड को, और इसके बड़े बड़े बादल thick clouds of H two S O four किस प्लैनेट में देखने को मिलते हैं, ये भी बता दो। ये सारी चीज़ें एन सी ई आर टी से पूछ रहा हूँ, कहीं बाहर से नहीं, और एन सी ई आर टी की एक लाइन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो रेड आंट्स की अगर बात करें तो फॉर्मिक एसिड, इसी को हम बोलते हैं मेथनोइक एसिड के नाम से। और आपका एन सी ई आर टी में एक डब्बा बना हुआ है इसमें कि ये आपका लिखा हुआ है कि ये फॉर्मिक एसिड जो है किस पेड़ की पत्तियों में देखने को मिलेगा, लीव्स ऑफ विच प्लांट, ये आपको बताना है। ऑक्सैलिक की बात करें ये टमाटर में देखने को मिलेगा, टोमेटो, टोमेटो में ये नहीं होगा तो ऑप्शन में एस्कॉर्बिक एसिड होगा, ध्यान रखना। एस्कॉर्बिक एसिड ही किस विटामिन का आ, एक केमिकल नेम है, जरा ये आपको बताना है, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन पूछा था मैंने प्लांट में, प्लैनेट में, तो ये आपको वीनस में देखने को मिलता है, शुक्र में, तभी शुक्र ग्रह सबसे आपका गर्म और सबसे चमकीला ग्रह के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। एंड uh, बात करें कौन सी लीव्स, तो ये नेटल जो पेड़ होता है, नेटल जिसको बोलते हैं बिच्छू बूटी, ध्यान रखना हिंदी में इसको बोलते हैं बिच्छू बूटी। और उसी में लिखा हुआ है कि जहाँ पे नेटल प्लांट मिलता है वहीं पे ही बगल में तुमको मिलता है डॉक का एक प्लांट होता है, कुछ डॉक करके ऐसे ही होगा ना, डॉग करके प्लांट। ये जो प्लांट होता है इसके जो पत्तियां होती हैं वो बेसिक इन कैरेक्टर होती हैं, बेसिक होती हैं, तो उसको रगड़ लोगे तो ये जो मतलब फॉर्मिक एसिड जैसे नहीं चींटी काटती तो बड़ा अजीब सा लगता है, है ना, इचिंग होती है, तो वो इचिंग शांत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये बेस जो है एसिड को न्यूट्रलाइज कर देगा। याद करो पीछे पड़े थे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, जहाँ पे हमने पेट की एसिडिटी खत्म करने के लिए एंटासिड लिया था, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया लिया था, सो that हमारी एसिडिटी खत्म हो सके, जो बेस है वो एसिड को न्यूट्रलाइज कर सके, ठीक है। जरा ये बताओ जो कर्ड होता है, जो दही होता है, उसमें कौन सा एसिड होता है?
एक किलो वाट आवर में कितने जूल होते हैं। अब किलो वाट आवर की अगर बात करें तो ये किसकी यूनिट होती है, ये होती है आपकी कमर्शियल एनर्जी की, कमर्शियल एनर्जी की, ठीक है। एक किलो वाट आवर ही एक यूनिट के बराबर होता है। आप भरते होगे बिजली का बिल तो एक यूनिट, दो यूनिट, जितने यूनिट आता है, तो यूनिट का मतलब होता है किलो वाट आवर। और हम किसके लिए पे करते हैं अपने बिजली विभाग को? इलेक्ट्रॉन्स ले, दे, ले, उनसे इलेक्ट्रॉन्स नहीं लेते हैं वो लोग, इलेक्ट्रॉन्स नहीं भेजते हैं, वो एनर्जी भेजते हैं, जिसकी वजह से क्या क्रिएट होता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है, विभवांतर, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन मूव कर पाते हैं। तो एक किलो वाट आवर में, भाई किलो वाट को वाट में बदल लो तो भाई हज़ार वाट हो गया। अच्छा, मैंने एक क्वेश्चन पूछा था, वाट से आया, एक हॉर्स पावर में कितने किलो वाट होते हैं, तो जिन लोगों ने सात सौ छियालीस लिखा था गलत है बिल्कुल, ठीक है, जीरो पॉइंट सात सौ छियालीस होगा, ठीक है, जीरो पॉइंट, क्यों? क्योंकि किलो वाट पूछा है, अगर वाट पूछता तो सेवन फोर्टी सिक्स वाट होता, क्लियर। तो यहाँ पे थाउजेंड आपका वाट हो गया, और एक घंटे में इसको मिनट में तब्दील करेंगे साठ, फिर इसको हम तब्दील करेंगे सेकंड में, तो अगेन साठ से गुणा करेंगे, तो ये आपका निकल के आ जाएगा three point six into ten to the power six joule. Power में नहीं लगा हुआ यहाँ पे, थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर होगा। ये होता है हमारा एक यूनिट। जितना भी आपसे कभी पूछ ले कि कोई इलेक्ट्रिकल अप्लायंस है उसका पावर इतना है और इतने घंटे चलता है और इतने दिन चलता है, तो भाई दिन मान लो कि तीस दिन चलता है, हर दिन दो घंटे चलता है उन्होंने एवरेज, पावर मान लो उसकी आ, आ, मान लो पावर कितनी है उसकी, पावर मान लो कि हज़ार वाट का है, ठीक है, या फिर मान लो कि सौ वाट का है, हज़ार ज़्यादा हो गया तो सौ वाट का है, ठीक है, सौ वाट का है कोई भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस। अब ये क्या है, दिन है, ये क्या है, घंटे है, तो नहीं साठ घंटे महीने में चला तो घंटे से तो कोई दिक्कत नहीं, घंटा तो घंटा है वो, ठीक है। हमें निकालना है कितना यूनिट बिजली की खपत हुई, ये सौ है तो ये सौ वाट है ना, तो इसको किलो वाट में बदलना पड़ेगा, हज़ार से भाग करोगे जीरो पॉइंट वन, यानी कि छः यूनिट कंज्यूम करता है ये, छः यूनिट ये इलेक्ट्रिकल अप्लायंस खा जाता है आपका, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। The kinetic energy of a ball weighing zero point five K G moving with velocity of four metre per second will be. तो काइनेटिक एनर्जी यार अभी देखकर फॉर्मूला पढ़ा था, आसान सा क्वेश्चन है, हाफ एम वी स्क्वायर का यूज़ करेंगे तो देख सकते हैं काइनेटिक एनर्जी से ठीक ठाक क्वेश्चन आ रहे हैं आपके। तो 0.5 वेलोसिटी की मतलब एम वी स्क्वायर, तो ये आपका दो बार में कटेगा, दो पंचे दस यानी एक आ जाएगा और वही चार जूल आपका निकल के आएगा। बड़ा आसान सा क्वेश्चन था। चलिए, और मैंने अब मुझे याद आ रहा है मैंने आपसे पूछा था क्योंकि काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम कितना होता है, ये होता है हमारा मैकेनिकल एनर्जी बोलते हैं, यांत्रिक ऊर्जा। मैंने पूछा था मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कौन सा जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो तब्दील करता है, चेंज करता है, क्योंकि energy can neither be created nor be destroyed, उसको बस एक फॉर्म से उसको हम दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं मोटर का, मोटर का। जनरेटर क्या करता है, जनरेटर अलग काम करता है, सॉरी मैंने ये क्या बोल दिया, उल्टा बोल दिया, जनरेटर ये करता है आपका, ठीक है, जनरेटर। मोटर इसका उल्टा काम करता है आपका। कभी कभी दिमाग देख रहे हो अभी भी मोटर ही लिख रहा है, जनरेटर।
तो और जो आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदलता है that is called as motor. जरा ये बताओ जो मोटर है ये फ्लेमिंग के कौन से लेफ्ट या राइट हैंड रूल पे काम करता है? और ये जो है इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन यानी कि जो आपका विद्युत चुंबकीय प्रेषण है उस पर काम करता है, जिसको कि किसने डिस्कवर किया था? विलियम फैराडे ने डिस्कवर किया था। विद्युत चुंबकीय प्रेषण पे जनरेटर काम करता है। ये फ्लेमिंग का कौन सा लेफ्ट हैंड रूल पे, ये मैंने आपसे पूछा है। ओम्स के नियम के अनुसार अगर करंट बढ़ा दें तो पोटेंशियल डिफरेंस यानी विभवांतर कांस्टेंट है, अगर कांस्टेंट है तो रेजिस्टेंस पे क्या अंतर पड़ेगा? तो अगर हम बात करें ओम्स लॉ, तो पहले तो ये बताओ जरा ओम्स लॉ कब दिया था साइमन ओम्स ने, किस ईयर में? तो ओम्स लॉ बोलता है V V is directly proportional to the I, यानी जो पोटेंशियल डिफरेंस है विभवांतर वो धारा विद्युत धारा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर हम इक्वल टू का साइन लगाएंगे तो यहाँ पे कांस्टेंट आ जाएगा आर, जिसको बोलते हैं रेजिस्टेंस, ठीक। तो यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि आप आई को इंक्रीज कर रहे हो, आई को इंक्रीज कर रहे हो, ठीक है, ये कांस्टेंट है वहीं का वहीं है। अगर हम आर को उधर भेजते हैं, ये आर जो है ना रेजिस्टेंस को इधर भेजते हैं, इधर भेज दें, तो रेजिस्टेंस कैसे वेरी करेगा, कैसे बदलेगा? तो भाई इसको बढ़ाओगे तो ये कम होगा, सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है ना। क्यों? क्योंकि इन्वर्सली व्युत्क्रमानुपात, व्युत्क्रमानुपाती है, यानी कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो रेजिस्टेंस आपका डिक्रीज कर जाएगा। और रेजिस्टेंस किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है? तो रेजिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लेंथ ऑफ द वायर के, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया के। जैसे फॉर एग्जांपल रेजिस्टेंस कैसे बनता है, इलेक्ट्रॉन्स जब आपस में लड़ते हैं, लड़ मरते हैं, तो उसको बोलते हैं रेजिस्टेंस। लड़ेंगे आपस में, आंखें तो हैं नहीं इनकी, तो ये आपस में लड़ लड़ के जाएंगे टकरा के। अब जितनी दूरी तय करनी पड़ेगी, जितनी ज़्यादा लेंथ तब्दील तय करनी पड़ेगी, उतना ही ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा। और जितना ज़्यादा क्रॉस सेक्शन मिल जाएगा तो उतना ही कम लड़ेंगे, आराम से फैल फैल के चलेंगे। तो एरिया ज़्यादा, रेजिस्टेंस कम, यानी प्रतिरोध कम, लेंथ ज़्यादा तो रेजिस्टेंस भी ज़्यादा। क्लियर? और ये जब डायरेक्ट प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाते हैं तो रो आ जाता है। ये किसी पे डिपेंड नहीं करता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, यानी कि जो आपकी विशिष्ट प्रतिरोध है फिर रेजिस्टिविटी है। क्यों? क्योंकि ये मटेरियल पे डिपेंड करता है, वो किस चीज़ का मटेरियल है। कॉपर की रेजिस्टिविटी फिक्स होगी, आयरन की फिक्स होगी, सिल्वर की फिक्स होगी। जैसे सिल्वर की हम बोलते हैं कि रेजिस्टेंस सबसे कम होती है, कंडक्टेंस सबसे ज़्यादा होती है, ठीक। और ओम्स लॉ दिया गया था 1827, 1827 में। अगला सवाल है, how many atoms are present in one molecule of ozone? लो भैया कितना आसान है, 3 है ना, तो इसकी एटॉमिसिटी 3 हो जाएगी, तो इसको क्या बोलेंगे, ट्राई एटॉमिक बोल देंगे, सिंपल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Among chemical properties Mendeleev concentrated, देख रहे हैं पीरियोडिक टेबल से कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो पीरियोडिक टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, ठीक। और भाई सभी लोग लाइक वाइक भी करते रहेंगे। कब स्टार्ट हुआ था गोकू जी? 4 बजे क्लास स्टार्ट हुआ था, ठीक है।
हम्म, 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 हम्म। चलिए, तो अगर हम बात करें रासायनिक गुणों में मेंडलीव के कौन से तत्वों बनाए गए यौगिकों पर ध्यान केंद्रित किया था, तो इन्होंने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पे, क्योंकि ये काफ़ी कम रिएक्टिव थे इसलिए इन्होंने इस पे फोकस किया था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर होगा। और इन्होंने जो कंपाउंड्स बनाए थे उस पर ऑक्साइड्स और हाइड्राइड्स पे फोकस किया था क्योंकि वो कम रिएक्टिव होते हैं इसलिए। Question 25, dash reproduces by multiple fission. तो अभी हमने डिफरेंट टाइप्स के रिप्रोडक्शन पढ़े थे, तो एक एसेक्सुअल और दूसरा सेक्सुअल। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हमने पढ़ा था कि सिर्फ एक ही बंदा लगता है ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करने के लिए। तो फिजन उसमें से एक था। तो फिजन दो तरह का होता है, एक होता है बाइनरी फिजन और दूसरा होता है मल्टीपल फिजन। अब जो बाइनरी होता है, जैसे कि यहाँ पे आप देखो तो ये बाइनरी पहले मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि ये हमारा अमीबा है, ठीक है। अच्छा, अमीबा लोकोमोशन नहीं चलता, किसका यूज़ करके लोकोमोशन करता है जरा बताओ। अमीबा का ये न्यूक्लियस है, धीरे धीरे क्या होगा, ये जो अमीबा है, क्योंकि किसको इरेगुलर शेप का होता है तो शेप इसका कुछ भी हो सकता है, धीरे धीरे इसका न्यूक्लियस फैलेगा, धीरे धीरे इसका साइटोप्लाज्म भी फैलेगा इस तरह से, ठीक है, इस तरह से होगा। फिर अब इस इसमें स्टेज में क्या होगा, इस तरह से होगा आपका ये, ठीक है, इस तरह से। अब फाइनल में क्या होगा, ये दो अमीबा में कन्वर्ट हो जाएगा। तो क्या हुआ, एक अमीबा से दो अमीबा बन गया, यानी कि बाई दो दो दो, ठीक है। फिजन का मतलब टूटना होता है, तो बाइनरी फिजन दो में टूट गया ये, ठीक है। अब इसी तरह एक प्लाज्मोडियम होता है, ये एक तरह का प्रोटोजोआ होता है। इसमें जैसे आप देख सकते हैं, इसमें बहुत सारे क्या बन जाएंगे, अंदर ही अंदर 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 अंदर, ये क्या हो जाएगा, रिप्रोड्यूस हो जाएगा। इसकी जो ये वॉल है ये टूट जाएगी एंड ये सारे जो प्लाज्मोडियम है वो बाहर निकल आएंगे। तो answer option number B answer होगा। प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ से ही आपकी मलेरिया की बीमारी होती है। और इस प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ को कौन एक से दूसरे में कैरी करता है, जैसे कि मुझे मलेरिया है, ठीक है, तो अगर मुझे किस मच्छर ने काट लिया या फिर कौन <laughs> कौन सा मच्छर इसको कैरी करके ले जाएगा दूसरे पर्सन पे, तो ये होता है हमारा फीमेल एनोफिलीज मस्कीटो। और डेंगू किसको करता है ट्रांसफ़र, और डेंगू कौन करता है, एडीज एजिप्टी, बट वो एक वायरल बीमारी होती है, मलेरिया प्रोटोजोआ से और डेंगू अब क्या होता है वायरस की वजह से। मलेरिया डे कब हम मनाते हैं, राइजोपस में अगर हम बात करें तो स्पोर फॉर्मेशन से इसमें रिप्रोडक्शन होता है, जिसको कि हम ब्रेड ब्रेड मोल्ड के नाम से भी जानते हैं। प्लेनेरिया की अगर बात करें तो रीजनरेशन से होता है। प्लेनेरिया जो होता है आंख दिखाता है, ठीक है, आगे के शब्द आप जानते हैं। तो प्लेनेरिया इस तरह से होता है आपका, आंख दिखाता है इस तरह से। प्लेनेरिया में क्या होता है, अगर इसका ये पार्ट टूट जाए तो पूरे प्लेनेरिया में ग्रो कर देता है ये, जैसे कि जैसे नहीं छिपकली वगैरह होते हैं, लिजार्ड, उनकी पूंछ कट जाए तो फिर से पूरी पूंछ आ जाती है, ये निकल जाए, ये कुछ भी कोई भी पार्ट निकल जाए तो पूरे प्लेनेरिया में ये रीजनरेट हो जाता है। ये ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। चलिए, और प्लेनेरिया किस फाइलम से बिलोंग करता है, कोई बताएगा? चलिए आगे बढ़ते हैं अभी। विच इज़ दी फॉर्म, और ईस्ट हमारा फंगस है तो एक तरह का वो सेप्रोट्रॉफ होगा, ठीक है, सेप्रोट्रॉफ होगा। Which is the form of energy that does not occur while riding a bicycle. जब साइकिल चलाते हैं तो उसमें से कौन सी ऊर्जा, देख रहे हैं एनर्जी से भी ठीक ठाक क्वेश्चन आ रहे हैं। सर ऐप पे करंट अफेयर की पीडीएफ कब आएगी, कब आएगी? आ तो चुकी है नहीं आता उसमें करंट अफेयर वाले कोर्स में देखो।
सर आपका आवाज़ कोयल की तरह क्यों है? कोयल की तरह? <laughs> कोयल की तरह है, मतलब क्या पढ़ाना लिखाना छोड़ के गाना शुरू कर दें? बताओ। 25 अप्रैल को बोल, बिल्कुल मले-, मलेरिया डे होता है। चलिए, तो राइडिंग अ बाइसिकल, जब आप बाइसिकल राइड कर रहे हैं तो क्योंकि बाइसिकल में वेलोसिटी है तो काइनेटिक एनर्जी होगी। अब भाई अगर काइनेटिक एनर्जी है तो मैकेनिकल एनर्जी भी होगी, क्योंकि मैकेनिकल एनर्जी होता ही है kinetic energy plus potential energy. Heat energy या फिर केमिकल एनर्जी। तो इसमें तुम ज़्यादा बाल की खाल मत निकालने लगना कि ऐसे जब साइकिल चलाएंगे, जैसे मान लो मैडम जी साइकिल चलाएंगी तो इन्होंने जो कुछ खाना खा के आई होंगी तो पचेगा, पचेगा तो क्योंकि पाचन एक केमिकल रिएक्शन है तो केमिकल रिएक्शन भी होगी। ज़्यादा तुम बाल की खाल मत निकालना, बस साइकिल तक ही सीमित रहना, कौन साइकिल चला रहा है उस पर फोकस मत करना, ठीक है। तो यहाँ पे केमिकल नहीं, हीट एनर्जी, सॉरी not अगर, तो आंसर क्या वो केमिकल एनर्जी, क्योंकि हीट एनर्जी जनरेट होगी। ये टायर और रोड के बीच में फ्रिक्शन जनरेट होगा। फ्रिक्शन जरा मुझे बताइए किस तरह का फोर्स है, कॉन्टैक्ट की नॉन कॉन्टैक्ट? तो फ्रिक्शन पीछे की तरफ लगा जिसकी वजह से टायर में हीट जनरेट होगी, ठीक। और अगर यहाँ पे हम बात करें, ये फोर्स कॉन्टैक्ट फोर्स है बिकॉज दोनों जब कॉन्टैक्ट में हैं तब प्रोड्यूस हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, the pH of a solution is 3, यानी कि किसी के विलयन का पीएच मान 3 है। When its pH changes to 6 then its H plan, uh, plus ion concentration. देखिए जो हमारी पीएच स्केल होती है, पहले तो तुम्हें पता होना चाहिए, कमेंट बताओ पीएच में पी का मतलब क्या होता है in German language. German language में पी का मतलब क्या होता है? तो ये जो पीएच वैल्यू होती है उसमें एक होता है हमारा न्यूट्रल, यहाँ पे अगर हम बात करें, और मैंने अब तुमसे, मुझे याद आ रहा है कि तुमसे मैंने पीएच वैल्यू पूछी थी गैस्ट्रिक जूस की, चलो अभी ये लिख देंगे उसको, ठीक है। तो ये जाती है 0 से लेके 14, ये इसके एक्सट्रीम्स हैं। 7 इसकी न्यूट्रल वैल्यू हो जाएगी, इसके नी-, इसके पहले यानी लेफ्ट साइड में जो भी आपके सोल्यूशंस होंगे वो एसिडिक यानी अम्लीय नेचर के होंगे, एसिडिक नेचर के होंगे। इसके राइट साइड में जो होंगे वो क्षारीय यानी बेसिक नेचर के होंगे, ठीक है। जैसे कि जो हमारा गैस्ट्रिक जूस है कुछ वो यहाँ पे लाई करता है, 1.6 पीएच वैल्यू होता है गैस्ट्रिक जूस का। लेमन जूस का भी समथिंग 2 के समथिंग यहाँ पे लेमन जूस बैठता है। 7 किसका होता है? 7 पे आपका बैठता है डिस्टिल्ड वाटर, जो पानी होता है वो न्यूट्रल होता है। पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, तेरा स्वाद कैसा, ठीक है, तो कोई स्वाद नहीं होता है, यानी न्यूट्रल होता है। एंड जैसे आप आगे बढ़ेंगे बेसिक, अब जो एसिड्स होते हैं पानी में घुलने पे H प्लस आयन देते हैं और बेसिक OH नेगेटिव आयन देते हैं। तो जितना ज़्यादा बेसिक होगा उतना ज़्यादा OH माइनस आयंस, OH नेगेटिव आयंस मिलेंगे, और जितना ज़्यादा एसिडिक होगा उतने ज़्यादा H प्लस आयंस मिलेंगे। तो एस, जब हम 7 से इधर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, तो एसिडिटी और बढ़ रही है, और बढ़ रही है, और बढ़ रही है, यानी कि H plus and, uh, H plus का कंसंट्रेशन और बढ़ेगा, और बढ़ेगा, और बढ़ेगा, ठीक। पूछे क्या, ठीक है, इतनी चीज़ क्लियर, यानी कि जब हम राइट साइड में जाएंगे 0 से तो H प्लस घटेगा, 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 और 7 से राइट साइड में जाएंगे तो OH नेगेटिव बढ़ेगा, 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 ठीक है। अब ये जो पीएच है ये इसका रिलेशन कैसे होता है, तो pH is equal to minus of log of H plus ठीक है। इसी को हम लिख सकते हैं जो जब ये पीएच वैल्यू तीन का मतलब पता है आपका क्या है? पीएच वैल्यू तीन का मतलब है कि इतने H प्लस आयंस हैं, और पीएच वैल्यू छः का मतलब है, इन शॉर्ट आप समझो टेन की power minus six H plus ions हैं। तो अब मुझे बताओ कि पीएच वैल्यू मतलब जो हाइड्रोजन प्लस आयन का कंसेंट्रेशन है बढ़ा कि घटा? हम्म, पीएच तीन से छः हो गया, पीएच तीन से छः हो गया, पीएच सिंपल सी बात है, पीएच तीन से छः हो गया, राइट साइड जा रहा हो H प्लस आयन कंसेंट्रेशन घटेगा क्योंकि कम एसिडिक हो रहा है, तो यहाँ पे दिख भी रहा है साफ साफ घटा है, ten to power minus three बड़ा होता है ten to power minus six से, कितना घटा? हज़ार गुना घट गया। इतने में आई होप दिक्कत नहीं होगी, ten to the power minus three, ten to the power minus six, ये ऊपर जाएगा तो छः में तीन, तो ये कितना हो जाएगा? हज़ार हो जाएगा, ten to the power minus ten to the power three, ठीक, क्लियर इतनी चीज़। और पी का मतलब यहाँ जर्मन लैंग्वेज में पोटेंस होता है, इसको बोलते हैं पावर ऑफ हाइड्रोजन, और जर्मन लैंग्वेज में इसको बोलते हैं पोटेंस, ठीक है। जैसे चौदह किसका होता है? चौदह होता है तुम्हारा N A O H का, सिल्वर सॉरी सोडियम हाइड्रोक्साइड का, और सोडियम हाइड्रोक्साइड हमारा एक एल्कली होता है। एल्कली क्या होते हैं जरा बताओ कमेंट में। और दस होता है आपका, दस पीएच वैल्यू होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का, जो पढ़ रहे थे ना, एंटासिड होता है वो। एल्कली होते हैं वो क्षार, वो बेस जो पानी में घुल जाते हैं, जो वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं। चलिए अगला सवाल करिए। When a ray of light travels from a denser medium to a rarer medium, तो वो कहाँ पे बेंड होती है? डेंसर से रेयरर में बेंड होती है, ठीक है। जल्दी से बताइए sir, how to determine which acid is more or less strong. Prince Mehta, वो आपको H प्लस आयन के कंसंट्रेशन से पता चलेगा। H प्लस आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो वो ज़्यादा एसिडिक है, ठीक है, और अगर H प्लस आयन कंसंट्रेशन कम है तो वो कम एसिडिक है। सिंपल, आप पीएच वैल्यू का यूज़ करते हैं। और ज़रा ये बताइए, लिटमस जो पेपर है, तो एसिड जो है वो ब्लू लिटमस को किस में चेंज करता है? एसिड की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। और क्या कुछ क्वेश्चन पूछा था? नहीं। तो एसिड जो है वो ब्लू लिटमस को रेड में तब्दील करता है, और जो बेस होता है वो रेड को ब्लू में तब्दील करता है, ठीक है। और तो अगेन तुम्हारी एनसीईआरटी से उठा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, लिटमस पेपर किससे बना होता है? लिटमस पेपर किससे बना होता है? When a ray of light travels from a denser medium to rare medium. हम्म, सबका सही है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल। हम्म, तो चलिए इसको कर लेते हैं। अब जब लाइट हमारी ट्रैवल करती है, मान लो कि ये हमारा एक रेक्टेंगुलर स्लैब है, ठीक है, ये एक रेक्टेंगुलर स्लैब है। अब इससे एक रे ऑफ लाइट को पास करवाते हैं, तो जब रे ऑफ लाइट आती है ना, जैसे ही वो हिट करती है किसी मीडियम में, तो उससे पूछती है कि तुम ज़्यादा डेंसर हो कि कम डेंसर हो, तुम्हारा ज़्यादा रिफ्रैक्टिव, रिफ्रैक्टिव छोड़ दो अभी, तुम ज़्यादा डेंसर हो, तुम्हारा ज़्यादा घनत्व है, ऐसे समझ लो, ज़्यादा डेंसिटी की कम डेंसिटी है। तो भाई ये तो एयर हो गया, ये आपका ग्लास है, ठीक है। तो ये ग्लास बोलता है कि हम ज़्यादा घनत्व तो ज़्यादा हमारा है, तो ये लाइट जो है इट विल बेंड. अब जानी तो इसको सीधा चाहिए था, सीधी चाहिए थी ये, लेकिन ये सीधा ना जाके ये नॉर्मल क्या होता है, जहाँ पे लाइट रे पड़ती है वहाँ पे एक परपेंडिकुलरली 90 डिग्री पे एक लाइन खींच देते हैं, उसको नॉर्मल बोलते हैं। ये नॉर्मल के पास से होके गुजरेगी। फिर अगेन अब ये इस ये क्या आ गया, ये अगेन ट्रांजिशन आ गया आपका। ट्रांजिशन मतलब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाना है। तो अब ये ग्लास में चल रही है, एयर में जाएगी, तो एयर से पूछेगी एयर तुम आ, कम हल्की हो कि ज़्यादा, मतलब ग्लास के कंपैरिजन में, तो बोलेगी भाई यार ये भी कोई पूछने वाली बात है यार, हम कम हल्के हैं उससे ग्लास से। तो अगेन तुम नॉर्मल ड्रॉ कर लो। अगेन जाना कहाँ पे चाहिए था इसको, जाना तो इस तरह से चाहिए था, लेकिन it will bend away from the normal. तो ठीक है, इट विल बेंड, कुछ ज़्यादा नहीं बेंड कर दिया हमने, ठीक है। ये देख रहे हो, ये लाइट, ये मतलब ये आपकी ओरिजिनल लाइट ऐसे आती है हरी वाली, इसको बोलते हैं पहली बात तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट। और यहाँ से हमें इस कहानी से क्या सीख मिली कि जब लाइट रे रेयरर मीडियम से डेंसर में ट्रैवल करती है तो it bends towards the normal, towards the normal bend हो जाएगी, और इसका उल्टा डेंसर से रेयर में बेंड अवे फ्रॉम द हो जाएगी। जब हवा से ग्लास में जा रही तो इसकी स्पीड भी धीमे हो जाएगी, रेयर से डेंसर में जाएगी तो स्पीड भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इतनी चीज़ क्लियर है। लेकिन तुम मुझे बताओ, अच्छा मैं पहले तो लॉ बताता हूँ, इसको बोलते हैं लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन, अपवर्तन का नियम। लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन में दो नियम होते हैं। पहला नियम बोलता है कि ये इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल, ये तीनों एक प्लेन पे लाई करती हैं। और दूसरा नियम बोलता है कि sine of I, sine of angle of incidence, ये sine of angle of incidence है, ये रिफ्रैक्शन है, sine of angle of incidence upon sine of angle of refraction बराबर होता है म्यू, जो कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, अपवर्तनांक होता है ये, ठीक है, ये होता है अपवर्तनांक म्यू, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलते हैं इसको। और ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, यही लॉ बोलता है कि भाई ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्योंकि ज़्यादा है एयर से, तो इसलिए ये जो लाइट है ये टूवर्ड्स नॉर्मल बेंड हो रही है, इसकी स्पीड धीमे हो गई है, ठीक है। और तुम मुझे बताओ कि कौन सा एक ऐसा एंगल है जिस पे लाइट अगर स्ट्राइक करेगी इसमें तो वो सीधे ही निकल जाएगी, कोई लेटरल डिस्प्लेसमेंट इस तरह से कुछ नहीं होगा उसमें। बताओ जरा कौन सा एंगल है। तो when a ray of light travels from a denser to rarer medium, तो light away from the normal जाएगी और स्पीड अप कर जाएगी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही उत्तर होगा, ठीक। और ये होता है हमारा जीरो जब एंगल पे, जीरो किससे, नॉर्मल से अगर हम जीरो एंगल पे बात कर रहे हैं, बाकी जो एंगल ऑफ जिस पे स्ट्राइक कर रही है वो अगर 90 डिग्री हुआ तो वो, लेकिन यहाँ पे अगर नॉर्मल से बात करें तो नॉर्मल से जीरो डिग्री पे जब स्ट्राइक करेगी तो वो सीधे निकल जाएगी विदाउट एनी काइंड ऑफ उसमें, ठीक है। लेकिन अगर इससे बात करेंगे तो, तो 90 डिग्री, नॉर्मल से जीरो डिग्री, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक्सेप्ट हीलियम। अच्छा बताओ डायमंड का, डायमंड का ये आपका चार्ट बना हुआ है एनसीईआरटी में, तो पूछ सकता है आपसे कि डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है, 29।
Except helium all noble gases have how many electrons in the outermost shell, यानी हीलियम को छोड़कर सभी नोबल गैसेस में बाहरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? एक्सेप्ट हीलियम, अगर हम हीलियम को छोड़ दें तो, तो सब में होते हैं आपके आठ इलेक्ट्रॉन, सबकी ऑक्टेट होती है कंप्लीट। तो ये होती है हमारी पीरियोडिक टेबल। तो इसमें होती है हमारी आखिरी ग्रुप, एटीन्थ ग्रुप, जिसको जीरोथ ग्रुप के नाम से भी जानते हैं, जिनको हम इनर्ट गैसेस के नाम से जानते हैं क्योंकि ये किसी के साथ क्रिया नहीं करती हैं, यानी रिएक्ट नहीं करती हैं, इनको हम नोबल गैसेस के नाम से भी जानते हैं। ये होती हैं आपकी हेमा, नेहा और करीना, हमेशा जीती रहना। Helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, इन सब में आठ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। वैलेंस शेल में ऑक्टेट कंप्लीट, कोई रिएक्शन करने की जरूरत नहीं है। हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं क्योंकि एक ही शेल होती है ना, इसलिए तुम्हें पता है ना ये के शेल होती है, देन एल एम एन, ये शेल होती हैं आपकी, पहले K shell then L M N shell होती हैं, ठीक है। तो इस शेल में क्योंकि पहली शेल है और मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स किसी शेल में हम टू एन स्क्वायर फॉर्मूले से देते हैं, तो एन की जगह वन रखोगे तो टू आएगा, तो इसमें एक ही शेल है तो दो इलेक्ट्रॉन से इसका काम चल जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा, हीलियम को छोड़ के ये। अच्छा मुझे बताओ, आर्गन, क्रिप्टन और जेनॉन की डिस्कवरी किसने करी थी? अगर बता दोगे ना, अभी बता रहे हो, वहीं से तुम्हारे घर में आके एकदम दीवार तोड़ के टॉफी दे के जाएंगे तुमको, ठीक है, जो मांगोगे वो वाली दे के जाएंगे सेंटा की तरह। <laughs> क्या आंसर होगा इसका? आंसर इसका होगा, काफ़ी लोगों को पता होगा जो लोग पी वाई क्यू सीरीज में रेगुलर हैं, विलियम रैमसे, ठीक। The tendency of undistributed objects to stay at rest or to keep moving with the same velocity is called as. व्यवस्थित वस्तुओं की वो प्रवृत्ति जो उसे स्थिर या समान गति से गतिमान रहने में मदद करता है, प्रवृत्ति, उस प्रवृत्ति को क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं क्या? ये होता है हमारा न्यूटन का, कौन सा लॉ होता है ये? न्यूटन का फर्स्ट लॉ होता है, न्यूटन का पहला, न्यूटन की गति का पहला नियम होता है, जो ये बोलता है कि any body will oppose its state, यानी कि कोई भी वस्तु जो चल रही है वो चलती रहेगी, जो रुकी हुई है विश्राम अवस्था में वो विश्राम अवस्था में रहेगी जब तक उसमें कोई बाहरी बल नहीं लगाया जाएगा, यानी कि अनटिल एंड अनलेस, मतलब कि any body will be in a state of rest और motion until and unless an external force is provided on it. ऐसे अगर कोई ट्रक चल रहा है तो चलता रहेगा, कोई खड़ा है ट्रक तो खड़ा रहेगा जब तक इसमें बाहरी बल नहीं लगाया जाएगा। अब बाहरी बल कितना लगाना पड़ेगा वो उसके मास पे डिपेंड करता है, जो which is a property of inertia, जड़त्व, जड़ एकदम जड़ की तरह नहीं बोलते ना कि एकदम जड़ हो गया, हिल नहीं रहा है, ठीक है, तो जड़त्व का नियम बोलते हैं उसको। और inertia is directly proportional to mass, यानी कि द्रव्यमान के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जिसका मास ज़्यादा उसका इनर्शिया ज़्यादा, वो ज़्यादा अपने करंट स्टेट को अपोज करेगा, ठीक है। सेकंड लॉ देखे थे, force is equal to mass into acceleration, और थर्ड लॉ तो भाई जानते ही हैं, कर भला तो हो भला, यानी कि for every reaction there is an equal and opposite reaction. जैसे कि बुलेट फायर करते हैं तो पीछे की तरफ जाते हैं, क्यों? उसकी, उसी की वजह से। थर्ड लॉ, रॉकेट भागता है क्यों? क्योंकि जो रॉकेट में जो ईंधन भरा होता है वो गैसेस वगैरह वो नीचे की तरफ आती हैं तो रॉकेट ऊपर की तरफ जाता है। नाव चलती है, हम तैरते हैं, वो सब न्यूटन के तीसरे नियम पे है। न्यूटन के पहले नियम पे क्या क्या होता है? बस में बैठे हुए हैं, एकदम से बस चल दी, एकदम से बस चल दी तो क्या होगा? एक पीछे की तरफ जो लीन हो जाएंगे, तो वो भी बस चल रही है एकदम से रुक गई, आगे की तरफ लीन हो जाएंगे। तो ये सब न्यूटन के पहले लॉ पे बेस्ड है, ठीक है। चटाई मतलब कोई मैट है उस पर मारो, उसमें से धूल झड़े, न्यूटन फर्स्ट लॉ, ठीक। आगे बढ़ते हैं। Which of the following gases is used to prevent food material from getting oxidized, oxi-, uh, sorry, oxidized? खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए इनमें से किस गैस का उपयोग किया जाता है? तो ये करते हैं, जनी आपने देखा होगा चिप्स पैकेट में एकदम भरी रहती है गैस ही गैस, चिप्स कम गैस ज़्यादा रहती है, तो वो नाइट्रोजन गैस होती है। क्यों? सो that वो एयर में से ऑक्सीजन को रिप्लेस कर दे, क्योंकि अगर ऑक्सीजन हम भर देंगे, इसमें ऑक्सीजन आ गई चिप्स पैकेट में, तो क्योंकि चिप्स पैकेट इतने ही होते हैं चिप्स, है ना, बाकी तो गैस होती है, तो चिप्स पैकेट में अगर नाइट्रोजन ना भरी जाए तो चिप्स पैकेट में जो फैट मौजूद है ये फैट हो जाएगा ऑक्सीडाइज, इसमें जुड़ जाएगा ऑक्सीजन और ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगी ऑक्सीडेशन रिएक्शन और ये हो जाएंगे रैंसिड, यानी रैंसिडिटी हो जाएगी आपकी, सड़ जाएंगे, बासे हो जाएंगे ये। खाने में आपने देखा होगा मम्मी बोलती हैं कि गीले हाथ से मत सब्जी निकालो, है ना, चम्मच चम्मच से निकालो, ऐसे गीले हाथ मत लगाना उसमें। क्यों? क्योंकि उसमें जो वाटर में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है वो उसको ऑक्सीडाइज कर देगा, जिसकी वजह से रैंसिडिटी हो जाएगी। तो वो नाइट्रोजन जो है उस चीज़ को अवॉइड करता है। और ये जो रैंसिडिटी हो गई या फिर हमारा जो कोरोजन होता है, जो जंग लगती है, ये सब किस तरह की अभिक्रिया होती हैं, ये किस तरह की रिएक्शन होती हैं? ऑक्सीडेशन रिएक्शन होती हैं। क्लोरीन के बारे में पढ़े थे, ये एक तरह का डिसइंफेक्टेंट एजेंट के तौर पर काम करता है। 32 नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following is non luminous body, निम्नलिखित में से कौन सी गैर चमकदार वस्तु है, चमकती नहीं है? कुरकुर नहीं होगा, वाह, बोले नाइट्रोजन इसलिए होती है कुरकुर, अच्छा हाँ, बासा हो जाएगा तो कुरकुर नहीं होगा, क्या बात है। हम्म, तो 30 क्वेश्चन बाद जो है थोड़ा सा एक आंखों को थोड़ा सा सोहरा लेते हैं, काफ़ी दर्द महसूस कर रही हैं। ठीक है, आई थिंक डेढ़ घंटे तो हो ही चुके हैं एटलीस्ट लगातार करते हुए without any kind of break. Sir please make video economics. अच्छा जुगनू, अच्छा जुगनू नॉन ल्यूमिनस होता है, जुगनू का खुद का लाइट नहीं होता। ल्यूमिनस का मतलब नॉन ल्यूमिनस का मतलब जिसका खुद का लाइट नहीं है। जुगनू का किसी और की लाइट चमकवाता है, हैं क्यों? चांद होगा, मून, मून का खुद का लाइट नहीं होता है। ये जो सूरज होता है सन की लाइट को रिफ्लेक्ट करवाता है, इसका खुद का लाइट नहीं होता है। बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? अब बल्ब में कौन सी गैस होती है ये बता दो जल्दी से। नाइट्रोजन चिप्स पैकेट में होती है, टायर में होती है, ठीक है। और बर्निंग कैंडल ये किस तरह का चेंज है ये बताएंगे, फिजिकल या केमिकल, भौतिक या रासायनिक। सही आंसर बताने वाले को अगेन इस बार तुम्हें हम चॉकलेट देंगे आके, ठीक है। फिलामेंट की अगर बात करें तो टंगस्टन का बना होता है, जिसका सिंबल बता दीजिए कमेंट में, और गैस भरी होती है आर्गन। चेंज ये फिजिकल भी होता है एंड केमिकल भी होता है। तो जो लोग लिख रहे हैं केमिकल आधे अधूरे सत्य हैं, फिजिकल वाले भी आधे अधूरे, जिन्होंने तुक्का मारा वो भी आधे अधूरे सत्य हो गए, ठीक है। दोनों चेंज होता है। इसमें जो वैक्स होता है वो फिजिकल चेंज होता है वैक्स में, और धागे में होता है केमिकल चेंज, ठीक है। और टंगस्टन का सिंबल होता है डब्ल्यू, आर्गन भरी होती है। थर्टी थ्री करो जल्दी से। When a compressed slinky is released it converts potential energy into, जब ये स्लिंकी बोलते हैं इसको, तो इसको रिलीज करेंगे तो क्या होगा? बिल्कुल वॉल फ्रेम, बिल्कुल सही बताया पप्पू, है ना, पप्पू कुमार यादव सही बताया। तो कन्वर्ट्स कम स्लिंकी, तो पोटेंशियल एनर्जी, अभी पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड है स्प्रिंग में, छोड़ेंगे तो ये स्पीड में आ जाएगी, ये काइनेटिक एनर्जी में तब्दील हो जाएगी, गतिज ऊर्जा में, ठीक। Molecular formula of propane, propane का रसायन आणविक सूत्र क्या है? तो प्रोपेन यानी कि एल्केन है। तो जो हमारे हाइड्रोकार्बन्स होते हैं वो कितने तरह के होते हैं सर? दो तरह के होते हैं, एक तो संतृप्त होते हैं, सैचुरेटेड होते हैं, और दूसरे होते हैं अनसैचुरेटेड यानी कि असंतृप्त होते हैं। तो जो संतृप्त होते हैं इनको हम दो एक कैटेगरी में डिवाइड करते हैं एल्केन। जरा ये बताइए किस फ्लेम में बर्न होते हैं, कौन सी फ्लेम में बर्न होते हैं? ये होते हैं आपके एल्केन और ये होते हैं आपके एल्कीन एंड एल्काइन, ठीक है, एल्कीन और एल्काइन। ये सिंगल बॉन्ड होते हैं, ये डबल बॉन्ड होते हैं, ये ट्रिपल बॉन्ड होते हैं, ठीक है, सिंगल बॉन्ड होते हैं। ये फ्लेम में बर्न करते हैं, क्लियर ब्लू फ्लेम में बर्न करते हैं, और ये येलो सूटी फ्लेम में बर्न करते हैं, ठीक। अब प्रोपेन है, ये एल्केन है, इसका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, इसका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N, इसका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N minus two, ठीक है। तो प्रोपेन है, प्रोपेन तो प्रोप जो है इसका हम यूज करते हैं तीन कार्बन एटम के लिए, ये है प्रीफिक्स। प्रीफिक्स एक कार्बन के लिए प्रीफिक्स यूज करते हैं मिथ, दो कार्बन के लिए यूज करते हैं इथ, तीन कार्बन के लिए यूज करते हैं प्रॉप, चार कार्बन के लिए यूज करते हैं ब्यूट, पांच के लिए यूज करते हैं कार्बन के लिए pent, then hexa, hepta, octa, nona, deca, इस तरह से आपका चलता है, ठीक। प्रोपेन है तो तीन कार्बन होंगे, ये गया, ये गया, ये गया, खत्म। एच टू एन टू कुछ करने की जरूरत नहीं है अगर तुम्हें पता है कि प्रोपेन का मतलब तीन कार्बन है। वैसे रख के देख सकते हो, तीन कार्बन है तो एन की जगह तीन रखना है और हाइड्रोजन आठ निकल आएंगे, तीन दूनी छः, दो आठ, तीन सी थ्री और एच एट। एल्कीन एक इथाइलिन है, इसका यूज़ कहाँ पे करते हैं कमेंट बताओ। एल्काइन एक एसिटिलीन है, इसका यूज़ कहाँ पे करते हैं बताओ जल्दी से।
तो इथाइलिन जो है फ्रूट राइपनिंग में हेल्प, फलों को पकाने में यूज़ की जाती है और प्लांट में एक गैसियस हार्मोन भी होता है ये, और एसिटिलीन को वेल्डिंग ऑफ मेटल्स में यूज़ करते हैं, ठीक। एल्केन, चलो ब्यूटेन का यूज़ कहाँ पे करते हैं, कि एल्केन का भी देख लेते हैं, ब्यूटेन का यूज़ कहाँ पे करते हैं। Which of the following is present in the centre of a flower? निम्नलिखित में से कौन सा फूल के केंद्र में मौजूद होता है, ये आपको बताना है। कार्पेल होता है, स्टेमन होता है, पेटल्स होता है, या फिर सेपल्स होता है। एक ब्रेक ले लेंगे थोड़ा सा, एक मिनट का बस, अगर आपकी इजाज़त हो तो, बस एक छोटा सा ब्रेक। सर इंस्टा लाइव कब होगा? किस लिए भाई इंस्टा लाइव? और लड़ाई वड़ाई हो रही थी इंस्टाग्राम पे, क्या कुछ सुनने में आया था, नहीं हुई क्या? चलो भाई बस थोड़ा सा एक का ब्रेक लेना चाहेंगे और ये क्वेश्चन का आंसर करेंगे आप, ठीक है, और थर्टी सिक्स क्वेश्चन का आंसर करेंगे और मैं एक साथ आपको इनको बताऊंगा। ये तो कर ही सकते हो आप, जल्दी से इन दोनों क्वेश्चन करो, बस एक मिनट के अंदर आया मैं, ठीक है।
हाँ जी, क्या आंसर आया? Who is from Prayagraj friends? अच्छा चलिए, तो sir I have purchased general science from railways but there is no videos available. अभी वीडियोस हो जाएंगे अवेलेबल। पुलिस आ गई, फाइट नहीं हुई। अच्छा हम्म, चलो, तो सेंटर ऑफ फ्लावर किसका बना होता है? तो वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगे अभी, साइंस की अभी आज हो जाएंगी, और सॉरी फिजिक्स की आज हो जाएंगी सारी, एंड देन बायोलॉजी हम लोग की परसों से स्टार्ट होगी, ठीक है। चलिए, which of the following is present in the centre of a flower. तो फ्लावर की अगर हम बात करें तो हमने अभी पढ़ा था कि दो तरह का रिप्रोडक्शन होता है, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। सेक्सुअल जहाँ पे मेल भी होता है फीमेल भी होता है। तो सेक्सुअल के एग्जाम्पल होता है एक तो पेड़ पौधों में, प्लांट्स में, और दूसरा ह्यूमंस में। तो ह्यूमंस में तो सबको पता ही मेल होता है फीमेल होता है, और उस तरह से आपका रिप्रोडक्शन होता है। उसी तरह प्लांट में flower is the reproductive organ. Reproductive organ का मतलब है वो ऑर्गन जहाँ पर रिप्रोडक्शन होता है, that is called as reproductive organ. तो फ्लावर में होता है, ये फ्लावर है आपका। अब फ्लावर में दो पार्ट होते हैं भाई फ्लावर के, एक तो मेल पार्ट होता है और दूसरा फीमेल पार्ट। ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर, हर फ्लावर में, हर प्ला-, प्लांट में, हर फ्लावर में मेल भी हो फीमेल भी हो। हो सकता है कि दोनों हो, हो सकता है एक ही हो, या तो मेल या तो फीमेल। अभी पढ़ेंगे उसमें डिवीजन किस तरह से होता है। लेकिन मेन, अ, जो मेल पार्ट होता है ना, मेल पार्ट को बोलते हैं हम क्या, स्टेमेन। नाम में ये मेन है, देख रहे हो, स्टेमेन बोलते हैं। ये किससे मिलके बना होता है, स्टेमेन? स्टेमेन मिलके ये बना होता है, ये आपका होता है एंथर, ठीक है। एंथर में ये डॉट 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 दिख रहे हैं काले कलर के, इनको बोलते हैं पॉलन ग्रेन्स, पॉलन ग्रेन्स। और जिसमें अटैच्ड होते हैं उसको फिलामेंट बोलते हैं। इन्हीं दोनों को कलेक्टिवली हम बोल देते हैं स्टेमेन, ठीक, स्टेमेन। अब ये होता क्या है कि ये पॉलन ग्रेन्स ही, ये पॉलन ग्रेन्स ही आपके उड़ के जाते हैं, स्टिग्मा में चिपक जाते हैं। स्टिग्मा एक तरह का स्टिकी पार्ट होता है, ये फीमेल पार्ट होता है, अभी उसको भी देखेंगे। तो यहाँ पे चिपक जाता है, ठीक है, यहाँ पे जाता है, जाता किस प्रोसेस से, उसको बोलते हैं पॉलिनेशन। उसको क्या बोलते हैं, पॉलिनेशन, परागण बोलते हैं हिंदी में। तो पॉलिनेशन कैसे भी हो सकता है, हवा से उड़ के जा सकते हैं, इंसेक्ट के थ्रू जा सकते हैं, ठीक है, या फिर पानी के थ्रू जा सकते हैं, तो जिसके भी थ्रू जाएं वो, ठीक है, उसको हम डिफरेंट नाम देते हैं, उसको भी हम डीप में नहीं देख रहे हैं, अभी सिर्फ मेल और फीमेल पे फोकस कर रहे हैं। जाएंगे चिप, चिपक जाएंगे स्टिग्मा में, क्योंकि स्टिग्मा एक स्टिकी पार्ट होता है। इसके थ्रू ये जो स्टाइल से खड़ा हुआ है, इसको स्टाइल बोलते हैं, ये जाके यहाँ पे <clears throat> ओव्यूल्स अटैच रहते हैं, ओव्यूल, ओव्यूल इनके साथ फ्यूज़ कर जाएगा, और ये जो हैं पॉलन, ये पॉलन ग्रेन्स और ये ओवरी मिल के तुम्हारे बना देंगे बीज। देखते हो ना, फल, फूल से एक फूल होता है, फूल ही फल बनता है बाद में, ठीक है। तो फल के अंदर जो बीज होते हैं वो ये, ये होते हैं आपके, ये जो अटैच है ना, जो ओवरीज जिनको बोलते हैं, ठीक है, तो ये होते हैं आपके ओव्यूल्स जिनको बोलते हैं। और ये जो बड़ा सा आपको दिख रहा है ये उसको बोलते हैं ओवरी, ये हैं आपके ओव्यूल्स, ठीक है। तो जब आपके pollen grains, pollen grains fuse होते हैं किसके साथ, ओव्यूल्स के साथ, तो आपका बन जाता है सीड, यानी बीज बन जाता है, ठीक है। और उसके बाद ये जो पूरा ओवरी है ये आपका बन जाता है पूरा फल है। क्लियर इतनी बात? तो ये तो आप समझ गए कि एंथर और फिलामेंट दोनों मिलके बन जाता है मेल पार्ट। और फिलामेंट की बात करें तो स्टिग्मा जहाँ पे वो चिपका थे, आपके पॉलन ग्रेन्स चिपके थे, देन जिसमें स्टिग्मा अटैच थे तो स्टाइल, और जो नीचे था that is called as ovary, stigma style ovary, इन तीनों को कलेक्टिवली बोल देते हैं पिस्टल। तो आदमी के लिए औरतों ने क्या ले रखी है, पिस्टल ले रखी है, जिसको कि हम कार्पेल के नाम से भी जानते हैं, अंडप। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। मैं आपसे ये हिंदी में बोलते हैं इसको, देख सकते हैं, स्टिग्मा को वर्तिका बोलते हैं, स्टाइल को वर्तिका, अंडाशय, एंथर को परागकोश, ये आप हिंदी में देख सकते हैं, ठीक है। और अभी मैंने बताया था कि अगर प्लांट में दोनों पार्ट दोनों होते हैं, मेल भी होता है फीमेल भी होता है, तो उसको हम बोलते हैं मोनोइशियस प्लांट, मोनोइशियस बोलते हैं, या फिर बाइसेक्सुअल बोलते हैं प्लांट, ठीक है, बाइसेक्सुअल। और अगर सिर्फ मेल या सिर्फ फीमेल होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, डायोशियस या फिर यूनिसेक्सुअल प्लांट बोलते हैं, डायोशियस या फिर यूनिसेक्सुअल बोलते हैं। एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं तो जैसे यहाँ पे जो आप देख रहे थे इसमें मेल भी था फीमेल भी था, ये किसका फूल था, गुड़हल का। तो गुड़हल को बोलते हैं क्या, गुड़हल को बोलते हैं हिबिस्कस, हिबिस्कस ले लो तुम, मस्टर्ड ले लो, ठीक है, मस्टर्ड ले लो, तो ये होते हैं आपके। और जो मेल पार्ट होता है ध्यान रखना इसको एंड्रोशियम, ठीक है, इसको हम रुक जाओ कहाँ गया, इसको हम एंड्रोशियम बोलते हैं, ठीक है, एंड्रोश एंड्रोशियम। एंड जो फीमेल होता है इसको बोलते हैं गाइनोशियम, ठीक है, एंड्रोशियम और गाइनोशियम, क्लियर है। तो इसमें आपके ये एग्जाम्पल हो गया हिबिस्कस और मस्टर्ड। और डायोशियस में अगर बात करूँ यूनिसेक्सुअल में आपका जैसे कि पालक हो गई, स्पिनच हो गया, ठीक है, भांग हो गई आपकी, हेम्प जिसको बोलते हैं, खजूर हो गया आपका, डेट्स, ये सब आपके जो होते हैं ना ये यूनिसेक्सुअल मोनोशियस होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, which of the following derives its derives nutrition from plants as a parasite. Parasite क्या होते हैं? परजीवी होते हैं जो दूसरों पे रहते हैं। प्लांट की बात हो रही है भाई, मलेरिया तो खून से ह्यूमन से लेता है ना। और बात करें जूँ होता है, जो जुएँ जुएँ हमारे सिर में होते हैं, तो वो भी पैरासाइट हैं, खून वहाँ से चूस रहे हैं ना, न्यूट्रिएंट वहाँ से चूस रहे हैं ना, प्लांट से थोड़ा हम हम क्या जीव जंतु हैं क्या, है? <laughs> बाल लगे हैं क्या, प्लांट बाल क्या पेड़ पौधे में आते हैं क्या, हुँ? तो ये तो होगा नहीं आपका। ब्रायोफाइलम, अभी मैंने अगर आपको ध्यान से सुन रहे होंगे लेक्चर को तो मैंने बताया था ब्रायोफाइलम की ये जो इस तरह से लीव में ब्रायोफाइलम उग जाते हैं, ठीक है, इनको इस इसमें होता है ब्रायोफाइलम में कौन सा मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होता है, इसमें होता है आपका वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है इसमें, ठीक है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है इसमें आपका, क्लियर है, ब्रायोफाइलम होता है। और कैस्कटा जिसको अमर बेल बोलते हैं उसको, वो उसमें ये आपका होता है, अमर बेल में क्या होता है, कैस्कटा में अमर बेल में होता है आपका ये अमर बेल जो होती है डिराइव करता है अपने दूसरों से न्यूट्रिएंट्स को डिराइव करता है, ठीक है, दूसरों का यूज़ करके बढ़ता है ये पैरासाइट परजीवी, ठीक है। साउंड, ऐसे हमारे लीचेस लीचेस जो होते हैं ना, लीचेस जिनको क्या बोलते हैं, जोंक बोलते हैं ना, यानी भैंसों वगैरह के हो जाती हैं, तो उसमें होता है वो, ठीक है, वो भी पैरासाइट होता है। Sound travels at a speed of 333 metre per second in the air, thus in one second the distance travelled is कितना है, पार्टिकल्स, रिसीवर, सोर्स या फिर डिस्टर्बेंस। हम्म सर इतना कैसे याद है आपको, तुमको भी हो जाएगा, रिवीजन बस करते रहो। साउंड ट्रैवल, तो क्या चीज़ ट्रैवल करती है, अब साउंड ट्रैवल करता है तो डिस्टर्बेंस ट्रैवल करता है, ठीक है, अशांति। तो ये साउंड वेव किस तरह की वेव है ज़रा बताइए। और भाई आप लोगों का अब रिस्पॉन्स आ नहीं रहा है, ठीक है, तो भाई हम चालीस क्वेश्चन तक ही रखेंगे, अगर ये तीन सौ से नीचे अगर गिरा <laughs> लाइव तो भैया अब ये जो है ख़त्म होने को है क्लास, अभी समझ लेना तुम, क्योंकि अब बच्चे तो बारह ही क्वेश्चन है वैसे, लेकिन तुम लोग की हमें हरकतें ठीक नहीं लग रही हैं, ठीक। तो साउंड वेव हमारी अनुदैर्ध्य तरंग है, लॉन्गिट्यूडनल है। लॉन्गिट्यूडनल में क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल में जो मीडियम का पार्टिकल है, particle of the medium that vibrates parallel to the direction of propagation of wave, इस तरह से, यानी कि माध्यम के कणों का जो विस्थापन है वो तरंग की दिशा में होता है। और जो लाइट वेव होती है वो कैसी होती है, वो होती है आपकी अनुप्रस्थ यानी ट्रांसवर्स। अंतर क्या होता है, लाइट वेव जो है वैक्यूम में निर्वात में चल सकती है, इसका ध्रुवीकरण हो सकता है, पोलराइजेशन हो सकता है, लेकिन साउंड का नहीं हो सकता है, ठीक है। अब साउंड वेव ये आपका वेव के फॉर्म में यहाँ पे दिखाया गया है, इनको बोलते हैं कंप्रेशन, जहाँ पे दब गया, जहाँ पे ज़्यादा है और जहाँ पार्टिकल्स आपस में पास पास में हैं, और इसको बोलते हैं रेयरफैक्शन, ठीक है, रेयरफैक्शन। अगर इसको इस तरह से जनरेट करें तो जहाँ कंप्रेशन होगा वहाँ पे क्रस्ट क्रिएट होती है, जहाँ पर रेयरफैक्शन होगा वहाँ पे ट्रफ क्रिएट होती है, क्रस्ट और ट्रफ, ठीक है। और ए दो सक्सेसिव क्रस्ट या फिर दो सक्सेसिव ट्रफ के बीच में जो डिस्टेंस होती है उसको लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, तरंग दैर्ध्य बोलते हैं, वेवलेंथ बोलते हैं इसको, ठीक है। और ये जो चीज़ होती है, ये जितना उठा है, जितना चीज़ उठा है, इसको बोलते हैं एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड बोलते हैं इसको, ठीक है। और एक सेकंड में कितनी, कितने ये बने, कितने क्रस्ट एंड ट्रफ बने, उसको फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति बोलते हैं। Velocity of light in vacuum is, निर्वात में प्रकाश का वेग कितना होता है, तो सभी को पता है three into ten to the power eight metre per second. Sound की स्पीड कितनी होती है जरा बताइए, एयर में कितनी होती है, एयर में सब में वैसे तो आपको पता होना चाहिए, वो चार्ट आपका जो दिया है एनसीईआरटी में उसको पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि उससे पूछ लेता है क्वेश्चन। तो एयर में अगर बात करें तो कितनी होती है, three forty three metre per second. अच्छा मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, साउंड की स्पीड किस में ज़्यादा होगी, ठीक है, एयर, रबर, एल्यूमिनियम, स्टील, किस में ज़्यादा होगी बताओ जल्दी से। Atomic numbers of four element are these, which of the following two element would be chemically similar? इनमें से केमिकल सिमिलर कौन होगा? बिल्कुल बेस्ट रहेगा जीरो इन वैक्यूम थ्री फोर्टी थ्री, सबसे स्टील में, स्टील स्टील सबका गलत है, ठीक है। 25 डिग्री सेल्सियस पे अगर मैं बात करूं, 25 डिग्री सेल्सियस पे तो स्टील में नहीं होगा, एल्यूमिनियम पे होगा। अगर हम 25 डिग्री सेल्सियस यानी रूम टेम्परेचर पे अगर हम बात करें तो एल्यूमिनियम आंसर होगा, ठीक है। जिन लोगों ने एल्यूमिनियम दिया बिल्कुल सही है, स्टील वाले सब गलत है। अब यहाँ पे केमिकल प्रॉपर्टीज़ उनकी सेम होंगी जो एक ग्रुप से बिलोंग करेंगे, एक समूह से। तो फ्लोरीन और क्लोरीन दोनों हमारे एक ग्रुप से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जिनको कि हम हैलोजेंस के नाम से जानते हैं। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इनको हम हैलोजेंस के नाम से जानते हैं। और क्लोरीन के हमारे दो आइसोटोप होते हैं अगर आपको याद हो, आइसोटोप मतलब समस्थानिक, seventeen C L thirty five and seventeen C L thirty seven, ठीक है, ये दोनों थ्री इस टू वन के रेशियो में होते हैं, ठीक, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। The first equation of motion gives the relation between, तो जो गति का पहला समीकरण होता है वो किसके बीच में संबंध को दर्शाता है। तो ये तीन इक्वेशंस ऑफ मोशन है हमारी। तो पहली वेलोसिटी टाइम के बीच में, दूसरी डिस्टेंस और टाइम के बीच में, एंड तीसरी वेलोसिटी और डिस्टेंस के बीच में दिखाती है, ठीक है, तीनों इक्वेशंस ऑफ मोशंस। तो सही आंसर क्या होगा, वेलोसिटी एंड टाइम, वेग और समय के बीच में, ठीक।
एक साउंड वेव है जिसकी फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति इतनी है चार किलो हर्ट्ज, वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य चालीस सेंटीमीटर है। Time taken by the sound wave to travel the distance of three point two kilometre, कितना टाइम लेगा जल्दी से बताइए। तो इसके लिए फॉर्मूला यूज़ करना है आपको, V is equal to sir specialist को यूट्यूब पर कंटिन्यू कीजिए ना। अब वो यार आपके रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है, यूट्यूब कंटिन्यू रहेगा नहीं रहेगा, ठीक है। तो v is equal to N lambda, जहाँ पे v velocity of the मतलब वेलोसिटी ऑफ द वेव है, एन है फ्रीक्वेंसी, लैम्डा है तरंग दैर्ध्य। तो वेलोसिटी हमसे पूछा है क्या, टाइम पूछा है ना, क्या पूछा है, तो टाइम टेकन, ठीक है, टाइम पूछा है, टाइम पूछा है तो ठीक है। तो पहले वेलोसिटी निकालते हैं, तभी speed is equal to distance upon time से निकल के आएगा वो। तो फ्रीक्वेंसी कितनी, चार किलो हर्ट्स, तो हम इसको हर्ट्स में बदल लेते हैं, चार हज़ार हर्ट्ज हो जाएगी। वेवलेंथ चालीस सेंटीमीटर है, इसको मीटर में तब्दील कर लेते हैं, सौ से भाग कर देते हैं, तो ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, तो चार चौको सोलह नहीं एक सौ साठ आ जाएगी क्या वेलोसिटी या फिर speed. Speed is equal to distance upon time. Speed और वेलोसिटी में अंतर क्या होता है, दोनों सेम ही मैग्नीट्यूड में तो, बट बस डायरेक्शन का वो होता है, इसमें डायरेक्शन होता है और इसमें डायरेक्शन नहीं होता है। तो भाई डिस्टेंस कितनी ट्रैवल करनी है, तीन पॉइंट टू किलोमीटर की ट्रैवल करनी है, या फिर अगर हम बात करें तो बत्तीस सौ मीटर की ट्रैवल करनी है डिस्टेंस। और एक सौ साठ क्या निकल के आई हमारी, मीटर पर सेकंड में ये निकल के आई है, तो इसलिए इसको मीटर में तब्दील कर लिए, जीरो से जीरो कैंसिल हुआ, सोलह दूनी बत्तीस, तो पी हमने क्या निकाला, अच्छा ठीक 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 ठीक, टाइम निकालना था ना, तो टाइम उधर गया, स्पीड इधर गया, ओके ठीक है, तो ये सोलह सौ आएगा, हाँ एक दो ज़ीरो थे ना, दो ज़ीरो थे, तो सोलह सौ आएगा। वही मैं सोचूं कि ये बीस कैसे आ रहा है, तो दो सेकंड का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which of the following is the main और is the main part of the human brain. निम्नलिखित में से मानव मस्तिष्क का वह हिस्सा कौन सा है जिसमें विचारों का संग्रह होता है, जिसमें बहुत सारे विचार आते हैं। तो ये हमारा ह्यूमन ब्रेन है, इसको हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, फोर ब्रेन, ठीक है, अग्र मस्तिष्क, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन, ठीक है, एंड ये है हमारा हिंड ब्रेन, पश्च मस्तिष्क, ठीक है, हिंड ब्रेन ही हो जाएगा। तो जो हमारा फोर ब्रेन होता है इसके तीन पार्ट होते हैं, तीन पार्ट कौन कौन से होते हैं ये, ये एक होता है सेरिब्रम, एक होता है हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस, और तीसरा होता है थैलेमस। जो सेरिब्रम होता है ये मेमोरी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, आपकी याददाश्त तेज है या नहीं है वो डिपेंड करता है कि आपका सेरिब्रम कैसा है। तो ऑप्शन नंबर थिंकिंग पार्ट के लिए पूछ रहा है, तो क्योंकि सेरिब्रम जो होता है वो फोर ब्रेन का पार्ट होता है, तो ये सही आंसर होगा। और फोर ब्रेन ध्यान रखना, फोर ब्रेन में सबसे बड़ा पार्ट होता है सेरिब्रम। सेरिब्रम फोर ब्रेन का सबसे बड़ा पार्ट है। क्लियर। हाइपोथैलेमस का काम क्या होता है सर? हाइपोथैलेमस का होता है जैसे कि पेन, ठीक है, अंदर अंदर जो सेंसेशंस हो रही हैं आपको, सॉरी ये पेन सेंसेशन अंदर अंदर की बात हो रही है, तो अंदर अंदर में क्या होता है, इनर बॉडी टेम्परेचर रेगुलेट करना, ठीक है, बॉडी टेम्परेचर, जैसे बुखार आता है तो अगर बुखार क्यों आता है, बुखार में टेम्परेचर बॉडी का बढ़ जाता है, क्यों? ताकि फॉरेन पार्टिकल जो घुसा है, जब शरीर का तापमान बढ़ेगा तो मर जाएगा। जैसे कि अगर खाना खाते तो मीडियम एसिडिक हो जाता है पेट में, सो that कुछ फॉरेन पार्टिकल घुसा है तो वो मर जाए। ये हंगर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, भूख के लिए, थर्स्ट प्यास के लिए, पानी वाली, ठीक है, सोने के स्लीप के लिए, स्लीप के लिए हार्मोन कौन सा बताया था। और जब बात करते हैं थैलेमस की, तो ये रिस्पॉन्सिबल होता है पेन के लिए, सेंसेशन के लिए। जैसे आपने कोई चीज़ छुई और आपको कोई सेंसेशन हुई, गर्म ठंडी या फिर कोई और सेंसेशन हुई, तो थैलेमस, यानी बाहर की चीज़ों के लिए थैलेमस, अंदर अंदर जो हो रहा है हाइपोथैलेमस। ये फोर ब्रेन हो गया। अब बात करते हैं मिड ब्रेन की। मिड ब्रेन का क्या काम होता है? तो इसका काम होता है it controls, it controls involuntary actions, involuntary actions. जैसे कि इनवॉलेंट्री एक्शंस का मतलब वो एक्शंस जो हमारे कंट्रोल में नहीं है। जैसे कि हम मान लो अभी मैं एक अंधेरे कमरे में हूँ, ठीक है, अंधेरा है यहाँ पे, काफ़ी अंधेरा है, और मैं बाहर गया एकदम से, बाहर उजाला है, तो मेरी जो प्यूपिल्स है, जो मेरी पुतली है, वो क्या होंगी, क्योंकि वो अभी खुली हुई हैं, वो ज़्यादा डायलेटेड है अंधेरे में, तो वो क्या होंगी, उनका साइज़ धीरे धीरे चेंज होकर वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगी। तो मेरे मेरे कहने से हो रही हैं क्या? मैं खाना खा रहा हूँ तो जो डाइजेशन हो रहा है क्या मेरे कहने से हो रहा है? हार्ट बीट मेरे कहने से हो रहा है? नहीं, ये इनवॉलेंट्री एक्शन है जो हमारे कंट्रोल के बियॉन्ड है। तो ये आपका इनवॉलेंट्री एक्शन का कंट्रोल करने का काम इसका होता है मिड ब्रेन का, ठीक है, जैसे पीपल साइज, रिफ्लेक्स मूवमेंट। और जो हिंड ब्रेन होता है पीछे वाला, इसके भी तीन पार्ट होते हैं। ये जो दिख रहा है ये सेरिबेलम होता है, जिसका सेरिबेलम बेल जाता है वो डोल जाता है। जैसे तुमने देखा होगा सुबह कोई नाली में पड़े रहते हैं कुछ लोग, है ना, रात में बेल रहे, डोल रहे होते हैं और सुबह नाली में दिखते हो। तो उनका सेरिबेलम, जो लोग अल्कोहल कंजम्पशन करते हैं, यानी ये मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है आपका, किसके लिए? मूवमेंट, पॉस्चर, बैलेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक। यहीं पे आपका मेडुला ऑब्लोंगोटा भी होता है, मेरू मज्जा जिसको बोलते हैं, पीछे मेरू मज्जा होता है। और जो मेडुला ऑब्लोंगोटा होता है, मेडुला ऑब्लोंगोटा, ये आपका जैसे रेस्पिरेशन हो गया, हार्ट बीट हो गया, यानी जो ऑटोमेटिक नर्वस सिस्टम वाला जो काम होता है, श्वसन तंत्र, ठीक है, दिल की धड़कन, ये कंट्रोल करने का मेडुला ऑब्लोंगोटा करता है। एंड वहीं पे अगर हम बात करें पॉन्स करके होता है, तो पॉन्स जो होता है, पॉन्स ये स्पाइनल कॉर्ड को ब्रेन से कनेक्ट करता है, ये पॉन्स जो होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। और इसकी जो कवरिंग होती है ब्रेन की, उसको बोलते हैं मेनिंजिस, जो आउटर कवरिंग होती है उसको बोलते हैं मेनिंजिस। और इस मेनिंजिस की भी जो कवरिंग होती है वो बनी होती है ड्यूरा मैटर की, ध्यान रखना किसकी बनी होती है, ड्यूरा मैटर, ड्यूरा सेल की नहीं।
Which of the following scientist gave the law that governs the force of attraction repulsion between two charge particle? तो ये भी यार हम देख चुके हैं चार्ज पार्टिकल के बीच में, ये हमने पढ़ा था, बिल्कुल सही है। थानोस, तूफान का देवता, अभिषेक। हम्म, अब sir S S, S S C J के लिए कुछ करो, मैं करूँगा भाई अभिषेक व्लॉग्स जी। अभी मैंने आपको पी वाई क्यू सीरीज हो तो रहा है, उसको करिए। फिर जब जून में आना आपका एग्जाम, जून के फर्स्ट वीक में, तो मैं मई में आपको करवाऊंगा सिर्फ जे एस एस सी जे के लिए। कुछ आपकी पॉलिटी का एक लेक्चर कराऊंगा, ज्योग्राफी का, इकोनॉमिक्स का, फिर साइंस का अलग से कराऊंगा जे के लिए। लेकिन आप इतना वो क्यों हैं, बेचैन क्यों हैं? पी वाई क्यू सीरीज़ आप करिए आराम से तब तक, ठीक है। तो दो हमारे जो चार्जेस हैं, जैसे मान लेते हैं क्यू वन है और क्यू टू है, तो ये हमें पता है like charges repel each other, यानी दूर दूर जाते हैं, और unlike charges attract each other, एक दूसरे के पास में आते हैं। तो इसमें दोनों के बीच में कौन सा फोर्स लगेगा, कौन सा बल लगेगा, ये बताया था हमारे कूलॉम जी ने। उन्होंने एक लॉ दिया था जहाँ पे उन्होंने ये बताया था, ये के कांस्टेंट है जिसका मतलब one upon four epsilon naught होता है, कि ये जो फोर्स है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है product of both the charges और inversely proportional to the square of distance. जैसे कि जब हम फोर्स ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ते हैं तो वहाँ पे भी यही पढ़ते हैं, G M one M two R square. हमें पता है कि कोई भी दो द्रव्यमान हैं, कोई भी दो मासेज हैं, वो खुद को एक दूसरे को ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो उनके बीच में कितना फोर्स लग रहा है, इतना लग रहा है। जहाँ पे जी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है जिसकी value six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर है। ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से अलग होता है। अच्छा, एक क्वेश्चन पूछता हूँ मैं आपसे कि अगर किसी का वेट जो है मून पे, मून पे, अ, टेन के, अ, सॉरी, सिक्सटी के जी है, तो इसका जो वेट है, ये मैं अर्थ की बात कर रहा हूँ, मैंने मून क्यों बोल दिया यहाँ पे, अर्थ की अगर मैं बात करूँ तो सिक्सटी के जी है, तो मून पे उसका वेट कितना होगा जरा बताइए कमेंट में। तो सिमिलरली अगर आप देखें तो ये दोनों चीज़ें आपको सेम नहीं लग रही हैं, प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस के बराबर है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और प्रोडक्ट ऑफ मासेस के, है ना, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस, और यहाँ पे, यहाँ पे भी inversely proportional to the distance. ये कूलॉम जी ने बोला था, इसे कूलॉम्स लॉ बोलते हैं इसी को, ठीक है। तभी चार्ज की जो यूनिट होती है वो कूलॉम होती है। अच्छा, एक इलेक्ट्रॉन में कितना चार्ज होता है, एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज, और जिन लोगों ने यहाँ पे टेन के जी आंसर दिया है ना, अपने अपने एक झापड़ मार लो एक पहले, ठीक है। हाँ, सब लोग झापड़ मारो, इतनी बार करवाए हैं, इतनी बार करवाए हैं, फिर भी मतलब गलती करनी है। मैंने पूछा मास, भैया मास अनचेंज रहता है, बस देखा साठ सीधे एक बटा छः कर दिए, सब के सब एवरीबडी <laughs> सब के सब गधे हैं, सब के सब एवरीबडी, है ना। तो मास अनचेंज रहता है सर, जो दस आप बता रहे हैं, देखिए ये मास है केजी, वेट होता है आपका, अगर मान लो साठ न्यूटन लिखता तो वेट इन चांद मून हो जाता दस न्यूटन, क्योंकि वेट डिपेंड करता है ग्रेविटी पे, मास इनटू ग्रेविटी। तो ग्रेविटी वन बाई सिक्स हो जाती है मून पे, तो वेट भी, मास कहीं चले जाओ किसी भी ग्रह में, ठीक है, मास थोड़ी बोला था, ठीक है, कोमल जी नहीं बोले थे मास। ये किसकी यूनिट होती है? वेट की यूनिट होती है, बताओ। <laughs> ये वेट की यूनिट होती है, अगर हम मास नहीं बोले थे तो ये वेट की यूनिट होती है। हाँ ठीक, अच्छा वेट, वेट लिए थे, अच्छा। तो ये जो केजी है ये किसकी यूनिट होती है, है मास की कि वेट की? तो इसका चार्ज कितना होता है इलेक्ट्रॉन पे? One point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अगला क्वेश्चन है, fill in the blank with the most appropriate option. अब आखिरी के पांच क्वेश्चन में आ चुके हैं भाई, ठीक है। अच्छा वेट मैंने पूछा था तो फिर मेरी गलती है, कोई नहीं। <laughs> तो फिर कोई नहीं। अरे भाई किसी का मैसेज आया सर फॉर मुखर्जी नगर में हर बुक स्टॉल पे आपके नोट्स रखे हुए हैं, देखते हैं भाई वीडियो। चलो भैया आपको वीडियो भेजेंगे प्रिंट आउट। भैया हमने तो अभी निकाले नहीं है, हम तो सोच ही रहे थे कि उसको ऑफलाइन मोड में रखेंगे। मुखर्जी नगर में बुक स्टॉल में पहले पहुंच गए, ले भैया है मोई मोई हो गया हमारे साथ। तो हम सोच रहे थे कि इसको कंपाइल करके निकालेंगे, रिलीज़ करेंगे कि बिगेस्ट लॉन्च, लेकिन मुखर्जी नगर वालों ने, बुक स्टॉल वालों ने पहले ना हमसे पहले ही लॉन्च कर दिया, पूछे भी नहीं, एक बार बताए भी नहीं। अरे कम से कम एक बार बता तो देते, <laughs> हम कुछ कहते हैं, कुछ कहते उनको। लेकिन खैर छोड़िए, अब जो हुआ सो हुआ, हम अपनी अच्छे पलों को याद रखेंगे <laughs> बुक स्टॉल्स वालों के साथ। तो pitch of a sound depends on, तो किस पे डिपेंड करता है? तो जो पिच होता है, जैसे आपने देखा होगा लड़कियों की जो पिच होती है गर्ल्स की, वो ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि उनके जो वोकल कॉर्ड होते हैं ज-, बहुत जल्दी, क्योंकि साउंड प्रोड्यूस होता है वाइब्रेशन से, तो उनके वोकल कॉर्ड बहुत जल्दी जल्दी वाइब्रेट होते हैं, तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है, ठीक है। एम्पलीट्यूड डिपेंड, मतलब एम्पलीट्यूड डिटरमाइन करता है लाउडनेस, ठीक है। लाउडनेस जो होती है वो डिटरमाइन होती है एम्पलीट्यूड से, ठीक है। यानी कि जैसे कि हमने इस तरह से पढ़ा था, ये, ये एक साउंड वेव है, ये एक साउंड वेव है, तो किसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा है? इसका ज़्यादा है, इसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा है, इसका कम है, तो ये ज़्यादा लाउड होगी। वहीं अगर हम बात करें फ्रीक्वेंसी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी जैसे मान लो एक ये वेव है, ठीक है, ये वेव है और एक ये वेव है, मतलब बहुत जल्दी जल्दी वाइब्रेशंस हो रहे हैं, तो इसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, तो इसकी पिच ज़्यादा होगी, इसका, अ, एम्पलीट्यूड यानी, अ, मतलब जिसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा होगा, जिसका आयाम ज़्यादा होगा, उसका लाउडनेस ज़्यादा होगा। तो लाउडनेस डिटरमाइन करती है एम्पलीट्यूड पे और फ्रीक्वेंसी, अ, पिच, पिच डिपेंड करती है फ्रीक्वेंसी पे। जैसे कि जो मेल वॉइस होती है, जैसे शेर, जो शेर की दहाड़, तो शेर की लाउडनेस ज़्यादा होगी, एम्पलीट्यूड ज़्यादा होगा मच्छर से, लेकिन मच्छर की आवाज़ में पिच ज़्यादा होगी, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी ब-, अ, शेर की आवाज़ के कंपैरिजन में, ठीक है। और लाउडनेस को किस, अ, एसआई यूनिट बताइए, इसको किस में मेजर करते हैं? लाउडनेस की एसआई यूनिट क्या होती है, कितने, बताओ जल्दी से। The most reactive of the following metal is, निम्नलिखित में से कौन सी धातु जो है बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील होती है, बताइए जल्दी से। हम्म, सबका सही है सर, केस कर दो। अरे केस क्या कर दो यार। निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अब-, ज़्यादा अभिक्रियाशील है? अब ठीक है, एक बार अच्छा भी लग रहा है थोड़ा सा कि चलो ठीक है, अच्छी बात है, मिल रही है, लेकिन थोड़ा बुरा भी लग रहा है <laughs> कि मतलब हम सोच रहे थे रिलीज़ करेंगे, खैर कोई नहीं, अब रोक तो सकते नहीं ना किसी को। अभिक्रियाशील है कौन सा, तो ये पूछ रहा है आपसे सबसे ज़्यादा। तो अब आते हैं वो कैटरीना जी की स्टोरी पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये हमारी रिएक्टिविटी सीरीज़ है, ऊपर potassium, then sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper और सिल्वर। तो कैटरीना ने कार मांगी, ऑल्टो जेन फरारी, फिर भी, फिर भी क्या कॉपर, क्या से कॉपर, क्या मिली, मरकरी है ही नहीं यहाँ पे यार, मिली से मरकरी, क्या मिली, सिल्वर ऑडी मिली, सिल्वर ऑडी, ऑडी ए यू से ऑडी हो गया, ए यू किसका साइन होता है, गोल्ड का साइन होता है। ये जो दोनों होते हैं ये ठंडे पानी में रिएक्ट कर जाते हैं, एकदम अंदर से भरे बैठे हैं, कोई दिखा नहीं कि बस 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 भाग भाग गए तुरंत, हैं। ये हो गए। ये अगर बात करें, इनको थोड़ा सा चाहिए, अ, गर्म पानी, जो कैल्शियम है ना, जो कैल्शियम है और मैग्नीशियम भी कुछ हद तक, गर्म पानी में भी इनको थोड़ा सा गर्म पानी चाहिए, थोड़ा सा ये झेल लेते हैं। देन एल्यूमिनियम और जिंक, इनको चाहिए धधकती हुई भाप। ये जब तुम कोल्ड वाटर लाओगे बोलेंगे कोई नहीं रिएक्शन, होते हैं ना थोड़े से अकलू टाइप के लोग, मतलब ये क्या है एकदम बैठे हुए भरे बैठे हैं बस। ये क्या है एकदम सख्त लौंडे हमारे थोड़े से, ठीक है। तो इनको स्टीम से रिएक्ट, सख्त तो इनको बोलेंगे जो रिएक्ट करते ही नहीं है, स्टीम से भी नहीं रिएक्ट करते हैं, जल्दी फल्दी किसी से रिएक्ट नहीं करते हैं, भाप से भी रिएक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए कौन कोल्ड वाटर से रिएक्ट कर जाता है, कौन वार्म से और कौन स्टीम से। तो ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं और ऊपर से नीचे जाने में रिएक्टिविटी घटती है, नीचे से ऊपर जाने में रिएक्टिविटी बढ़ती है। हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी हैं तुम्हारे ये एलिमेंट्स, ये एसिड से, एसिड से हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देते हैं क्योंकि ज़्यादा रिएक्टिव है। तो एसिड से बोलेंगे लाओ इधर हाइड्रोजन निकाल के लाओ, हमको कहाँ छुपी हो हाइड्रोजन, निकलो इधर, तो हाइड्रोजन को निकाल लेते हैं, नीचे ले नहीं निकाल पाते हैं। और दूसरी चीज़, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये जिंक है, ठीक, जिंक है, ये मैंने लिया और इसके नीचे आयरन है, ये मैंने लिया F E S O four, इसमें हो जाएगी विस्थापन अभिक्रिया, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, जिंक एस ओ फोर को डिस्प्लेस कर देगा और एफ ई हो जाएगा सिंगल बेचारा <laughs> एफ ई हो जाएगा सिंगल और हो जाएगा Z N S O four mingle. उल्टा ले लेते हैं अब, अब ले लेते हैं आयरन, और आयरन जो है अब Z N S O four से क्या रिप्लेस कर पाएगा? उत्तर है नहीं कर पाएगा, ये रिएक्शन फीजिबल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वही रिप्लेस कर पाता है जो ज़्यादा रिएक्टिव होता है। अब जिंक ने इसको इसलिए हटा दिया क्योंकि जिंक ज़्यादा स्मार्ट था आयरन से, तो एस ओ फोर ने सोचा यार बढ़िया स्मार्ट लड़का इसी के साथ चलते हैं, एफ ई तो ऐसा ही है, तो उसके साथ मिंगल होला ये Z N S O four, मतलब S O four, F E बेचारा सिंगल। इस केस में एस ओ फोर बोलेगा यार जिंक तो ये, ये तुम उससे ज़्यादा स्मार्ट हो, एफ ई बोलता है नहीं यार हम तो उसके नीचे आते हैं, तो बोलता है निकलो यहाँ से पहली फुर्सत में। तो ये क्या हो गया, ये रिएक्शन फीजिबल ही नहीं है। तो most reactive of the following कौन सा होगा? जो ऊपर होगा, कैल्शियम होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा। आई थिंक कुछ बफरिंग हो सकता है, आपको नोटिस हो। Uh, 47, plants bend uh, towards light due to diffusion of the dash hormone on the other side of the shoot. तो प्लांट हार्मोन हमारे डिफरेंट टाइप के होते हैं, ऑक्सिन ये प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करता है, ठीक है। साइटोकिनिन, साइटो का मतलब सेल होता है, किनिन का मतलब डिवीजन, यानी कि प्लांट में सेल डिवीजन में हेल्प करता है, ये भी प्लांट ग्रोथ में ही हेल्प करता है। जिब्रेलिन, जी से जिब्रेलिन, जी से जी से क्या हो जाएगा, जर्मिनेशन, ठीक है, जो जर्मिनेट करती हैं सीड उसमें हेल्प करता है। फ्लावरिंग, जो फूल वूल निकलता है उसमें हेल्प करता है ये, ठीक है, फ्लावरिंग में। एब्सिसिक एसिड जो होता है ये ग्रोथ में नहीं हेल्प करता है, ये ग्रोथ को इनिबिट करता है, ग्रोथ को मारता है ये जो हार्मोन होता है। और एक हार्मोन अभी तुम्हें बताया था गैसियस हार्मोन जो फलों के पकने में हेल्प करता है, वो कौन सा होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा, प्लांट बेंड टुवर्ड लाइट। अच्छा ये बताओ, प्लांट के जो मूवमेंट होते हैं, <clears throat> जो प्लांट का मूवमेंट होता है वो दो तरह का होता है। एक तो होता है आपका जो आपका ग्रोथ रिलेटेड होता है और एक जो नॉन ग्रोथ रिलेटेड होता है। जो ग्रोथ रिलेटेड होता है उसको बोलते हैं क्या? उसको बोलते हैं ट्रोफिक मूवमेंट, उसको बोलते हैं ट्रोफिक मूवमेंट। और नॉन ग्रोथ रिलेटेड वाले को बोलते हैं क्या? उसको बोलते हैं नास्तिक, ठीक है, नास्तिक। जैसे थिग्मोनास्टिक, थिग्मोनास्टिक क्या है? जैसे छुई मुई का पेड़ है, तुम छुओगे और वो बेंड हो जाएगा, तो उससे ग्रोथ हो गई क्या उसकी? नहीं, लेकिन मूवमेंट तो हुआ ना, तो उसको बोलेंगे thigmonastic movement. Sorry for the break, I think break हो गया होगा थोड़ा सा वॉइस। तो ट्रोफिक जो मूवमेंट होते हैं जिससे ग्रोथ होती है, तो ये डिफरेंट तरह के होते हैं। जैसे कि अगर लाइट की वजह से ग्रोथ हुई है तो आपका होगा फोटोट्रोफिक, ठीक है। अगर ग्रेविटी की वजह से ग्रोथ हुई है तो जियोट्रॉपिक, अगर पानी की वजह से हुई है तो हाइड्रोट्रोफिक, हाइड्रोट्रोफिक मूवमेंट हो जाएगा। अगर मान लेते हैं केमिकल की वजह से हुई है तो कीमोट्रोफिक हो जाएगा। Photo, geo, hydro and chemotrophic, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा, ऑक्सिन। और जो गैसियस हार्मोन की मैं बात कर रहा था दैट वाज इथाइलिन हार्मोन, ठीक। अगला क्वेश्चन है third last question of the day, which of the following physicist Explain the existence of buoyant force, यानी उत्प्लावन बल की किस के बारे में किसने बताया था? जेडन सरकारी नौकरी वाला, हाँ। चलो भाई, तो थर्ड लास्ट क्वेश्चन, सही आंसर क्या होगा? किसने बॉयंट फोर्स को उत्प्लावन बल के बारे में बताया था? ये हमारे आर्किमिडीज जी थे, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर। इन्होंने बोला था कि कोई भी, ठीक है, कोई भी चीज़ को अगर हम पानी में डुबोते हैं तो उसमें उतना ही उत्प्लावन बल, अब उत्प्लावन बल क्या होता है, बॉयंट फोर्स क्या होता है, तो किसी भी फ्लूइड में कोई भी बॉडी जब एमर्ज होती है तो उसमें जो नीचे की तरफ से ग्रेविटी ऊपर नीचे की तरफ लगता है, बॉयंट फोर्स ऊपर की तरफ बल लगता है, उसको बॉयंट फोर्स या उत्प्लावन बल बोलते हैं। ठीक है, कितना लगेगा वो आर्किमिडीज ने बोला कि जितना पार्ट इसने सम, इस, जितना इसका पार्ट सबमर्ज्ड है उसका जितना वेट है, यानी कि जितना फ्लूइड, ये यहाँ पे देखो आधा डूबा है आधा ऊपर है, तो जितना भी मान लो ये पानी है, फ्लूइड पानी है, तो जितना भी पानी इसने डिस्प्लेस किया यहाँ से उतना ही लग रहा होगा। ये आर्किमिडीज जी ने बोला था। पास्कल जी ने जो है प्रेशर का लॉ दिया था, ठीक है, उन्होंने ये बोला था कि कहीं पे भी आप एक इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड में कहीं पे भी आप प्रेशर लगाओगे तो वो इक्वली ट्रांसमिट होता है। इसी पे हमारा जो ब्रेक सिस्टम है वो काम करता है। कूलॉम्ब्स लॉ देख लिए, न्यूटन्स के भी लॉ देख चुके हैं। सेकंड लास्ट क्वेश्चन आज का, एंड that is benzene में कितने सिग्मा और कितने पाई बॉन्ड होते हैं। तो बेंजीन को हम इस तरह से देखते हैं, ठीक है। हमारे स्कूल में एक लड़का था क्लास में, ठीक है, बेंजीन ऐसे बनाता था, अभी तुम्हें बताते हैं। तुम्हें पता है बेंजीन में ये या तो ऐसे कर दो या तो तुम इस तरह से बना दो, है ना, इस तरह से, वो सेम मतलब होता है, वो रेजोनेंस का फैक्टर लगता था ना, याद हो अगर तुम्हें तो, वो इस तरह से बेंजीन बनाता था। <laughs> ठीक है, और वो हमें पता नहीं था। फिर एक दिन टीचर हमें बोला, देखिए भैया विनय जी कैसे बनाते हैं हमारे बेंजीन को। <laughs> ये खूब सा बड़ा सा, और वो मतलब उसमें उसका एक्चुअली जब वो ये बनाता था ना तो उसको ध्यान इसमें नहीं रखता था, वो कॉपी लेता था किसी की, कॉपी लेके बस जल्दी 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 बस जल्दी जल्दी उसका मेन ये उस पर फोकस <laughs> रहता था। क्या बेंजीन क्यों गोला रखते हैं उससे कोई लेना देना नहीं था उसका, जैसे हमें से काफ़ी लोगों का नहीं रहता है, ठीक है। खैर, तो यहाँ पे छः लग, क्या लगे हुए हैं हमारे, छः कार्बन लगे हुए हैं। यहाँ पे क्या लगे हुए हैं, मैं हरे से यहाँ पे लिखता हूँ, ये छः कार्बन लग, लगे हुए हैं ये, ठीक है, छः कार्बन लगे हुए हैं ये। और हर एक कार्बन की कार्बन की वैलेंसी चार होती है, चार वैलेंसी मतलब चार बॉन्ड होने चाहिए, दो तीन, तीन बॉन्ड है ना, एक बॉन्ड और होगा जो छिपा हुआ है। हाइड्रोजन लगा है सबके साथ, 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 हाइड्रोजन लगा है सबके साथ। तो सिग्मा बॉन्ड होता है सिंगल बॉन्ड, जो सिंगल बॉन्ड होता है उसमें एक सिग्मा बॉन्ड होता है, जो डबल बॉन्ड होता है उसमें एक सिग्मा एक पाई होता है, और जो ट्रिपल बॉन्ड होता है उसमें एक सिग्मा और दो पाई होते हैं, ठीक। तो यहाँ पे डबल बॉन्ड, ठीक है। तो <clears throat> ये सिंगल, ये सिंगल, ये सिंगल, ये सिंगल, ये सिंगल, ये सिंगल, छः सिग्मा हो गए। सिग्मा गिनना है छः, छः हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, छः और हो गए, बारह, बारह सिग्मा हो गया। पाई कहाँ पे होगा, जहाँ डबल बॉन्ड होगा, तो ये एक है, दो तीन, तीन पाई बॉन्ड हो गए, तो बारह और तीन, ऑप्शन नंबर बी। और आज का आखिरी क्वेश्चन देखना नहीं चाहेंगे आप लोग? हम्म, बताइए, दिखा दें आपको, पर्दा खोल दें। हाँ चलिए भैया, तो ये रहा आपके सामने, ऐसे कैसे। अच्छा बताओ फिनॉल में कितने होंगे, फिनॉल में कितने सिग्मा और कितने पाई होंगे फिनॉल में, फिर दिखाते हैं आखिरी क्वेश्चन। तो फिनॉल की अगर हम बात करें तो क्या होता है, फिनॉल होता है ये आपका, है ना। तो क्या हुआ इसमें, इसमें आपका बस एक ही बॉन्ड तो एक्स्ट्रा आ गया, तो यानी कि तेरह सिग्मा और तीन पाई हो जाएंगे, तेरह सिग्मा और तीन पाई बस, ठीक। चलिए भाई आखिरी क्वेश्चन ये, which of the following is a cation, ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है, आसान सा क्वेश्चन है। इसमें से धनायन कौन सा है? धनायन हमें पता है जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है वो धनायन होता है, और जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है इलेक्ट्रॉन को उसको बोलते हैं ऋणायन, यानी कि एनायन बोलते हैं, ठीक है। कमेंट में आप बताएंगे कौन सा इसमें कैटायन है। और आज का लेक्चर होता है हमारे यहाँ पे ख़त्म। भाई बहुत लोग हैं अभी बैच वैच का पूछ रहे थे, मैंने जानबूझ के उसको अवॉइड किया था आंसर करना, ठीक है। अब मैं आंसर कर देता हूँ जिसका भी आंसर है कि भाई मैंने साइंस का अलग से क्रिएट कर दिया आपका बैच, जो लोग को सिर्फ रेलवे के लिए साइंस पढ़ना है, साइंस जी के दोनों पढ़ना है, तो एसएससी जी के बैच टू पॉइंट ओ चल रहा है आपका, उसमें आप एनरोल कर सकते हैं। बाकी जो लोग इसमें एनरोल्ड हैं पहले से ही तो उनको साइंस वो कुछ अलग से करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि कुछ अलग से चीज़ें नहीं होंगी, ठीक है। तो आपको अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे जो चीज़ें करेंगे वो सफिशिएंट रहेंगी। एंड ट्यूसडे से हम लोग जो है स्टार्ट करने वाले हैं, क्या ट्यूसडे से हम लोग स्टार्ट करेंगे, ये आपका एस एस सी जी के बैच टू पॉइंट ओ है। ट्यूसडे से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं बायोलॉजी। कल आपकी क्लास ऑफ रहेगी, किसी इंपॉर्टेंट काम की वजह से थोड़ा सा मैं अवेलेबल नहीं रहूँगा, बस इसीलिए, ठीक है। नहीं ब्रेक लेना होता तो मैं संडे का ही ना ले लेता, है कि नहीं, ठीक। चलिए भाई, thank you सभी को लेक्चर में जुड़ने के लिए। बाकी लेक्चर कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइए। हम्म? आर बी जे के लिए साइंस सफिशिएंट रहेगी, बिल्कुल रहेगी ज़बीर खान जी। कैसा लगा आप लोगों को सेशन और कैसा क्या आपकी आगे डिमांड से ज़रा बताइए कमेंट में। कूपन कोड तो यार नहीं है अनिकेत जी, अभी तो नहीं है। देखो होली पे देखते हैं अगर पॉसिबल होता है तो, अगर पॉसिबल होता है तो। हम्म, ठीक है। Will this also help in S S C C G L? क्या एस क्या चीज़ आप बताओगे, क्या चीज़ सी जी एल में हेल्प करेगी ये साइंस? भाई बिल्कुल क्यों नहीं करेगी। Sir fans from south, thank you Vishwanath Naik ji. Technician grade one sir, बिल्कुल सचिन बिष्ट जी बिल्कुल।
चलिए भाई, थैंक यू सभी को, धन्यवाद। एंड uh, अब क्या बोलने हैं भाई, कुछ बोलने के लिए बचा ही नहीं। <laughs> मैं तो टूट गया, मैं तो अब थक गया मैं तो, क्योंकि यार सुबह से, मतलब सुबह बैच में जो लोग होंगे उन्हें पता है आज हम लोगों ने वार्तालाप सेशन किया था, उससे पहले सी डी एस वालों के साथ किया था, फिर अभी आप लोगों क्लास ली, इसके बाद अभी फिर एक क्लास लेनी है एयरफोर्स वालों के लिए। खैर ये क्लासों का सिलसिला चलता रहेगा, आप लोग पढ़ाई करते रहिए। धन्यवाद, thank you. P Y Q series daily करवाओ। डेली भाई पी वाई क्यू सीरीज़ तो मंडे टू फ्राइडे होती है जीके वाली, नहीं होगा तो सैटरडे संडे शेड्यूल कर लेंगे साइंस के लिए। रेलवे की जो साइंस है उसके लिए सैटरडे संडे रख लेंगे कि सैटरडे संडे को वो करेंगे, लेकिन वो आपकी रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है, क्योंकि मेरे पास टाइम काफ़ी लिमिटेड रहता है, तो थोड़ा मुझे भी मोटिवेशन होना चाहिए, है कि नहीं। <laughs> अगर मैं करवा रहा हूँ तो फिर कुछ मुझे भी एक्सटर्नल मोटिवेशन मिलती रहनी चाहिए कि हाँ भाई स्टूडेंट आते हैं, ठीक है। कल तो डेट है सर का, हाँ डेट है, बिल्कुल डेट है, कल डेट है, एक एडवोकेट के साथ डेट लगी हुई है, तारीख लगी हुई है ना कोर्ट में। अच्छा विवेक राउतपुर से हो, अच्छा। चलिए भाई, थैंक यू सभी को, धन्यवाद।